ये रहा गूगल की तरफ से ऑफिशियल ईमेल, गूगल एडसेंस की तरफ से मेल आया हुआ है payments hyphen no reply at Google dot com और रिसेंट पेमेंट रिसीव हुई है इक्कीस दिसंबर को, सात घंटे पहले ये मेल आया है। कुछ महीने पहले एक आर्टिकल मैंने राइट किया था for the keyword how to close Flipkart pay later. इस कीवर्ड के लिए मेरा आर्टिकल गूगल के फर्स्ट पेज पे रैंक करता है। तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को मैंने आर्टिकल पब्लिश किया था, ऑलमोस्ट तीन से चार महीने पहले, और आज है बाईस दिसंबर। चार महीने में गूगल के फर्स्ट पेज पे फर्स्ट पोजीशन पे ये आर्टिकल रैंक कर रहा है। इवन जो फ्लिपकार्ट की ऑफिशियल वेबसाइट है वो भी सेकंड नंबर पे रैंक कर रही है। अब देखिए, वैसे तो Blog सेटअप करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन अगर आपको सही रास्ता नहीं मालूम है, आपको नहीं मालूम किन स्टेप्स को फॉलो किया जाए, स्टार्ट कैसे किया जाए, तो आपके फेल होने के चांसेस ज़्यादा हैं। मैं चाहता हूं अगर आप मेरे वीडियो देखते हैं ना तो आपको सक्सेस मिले। अब मुझे वाकई नहीं मालूम है कि मैं अच्छे वीडियोस बनाता हूं या नहीं, कंटेंट अच्छा होता है या नहीं, बट लोग मुझे कॉमेंट करके ये ज़रूर बताते हैं कि मेरे वीडियोज़ देख के कुछ लोग तीस से चालीस हज़ार महीना कमा रहे हैं, कुछ लोग पर डे का पाँच सौ हज़ार रुपये भी कमाते हैं। सो यही चीज़ खाली मुझे मोटिवेट करती है और मैं अच्छे वीडियोस हमेशा बनाने की कोशिश भी करता हूं। आज के इस वीडियो में कुछ नया लेकर के आया हूं। सिंपल तरीके से हम Blog नहीं बनाएंगे, बट पूरा प्लान फॉलो करेंगे और एक नई चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो मोस्टली लोग यूट्यूब पे शेयर नहीं करते हैं। देखो, Blog में बेसिकली अब हो क्या रहा है, सभी लोग या तो हिंदी Blog शुरू करना चाह रहे हैं या यूएस मार्केट को टारगेट करते हैं, इंग्लिश Blog शुरू करते हैं। लेकिन हिंदी और इंग्लिश के अलावा भी कई सारे और लैंग्वेजेस हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में, जैसे कि, अ, स्पेन है। अब स्पेन में भाई स्पेनिश लैंग्वेज बोली जाती है, तो क्या लोग वहां पे गूगल पे सर्च नहीं करते होंगे? सर्च करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा ब्लॉगर्स तो India में बैठे हैं। इंडियन ब्लॉगर्स को हिंदी और इंग्लिश से फुर्सत ही नहीं है। तो भाई आप ऐसे कंट्री को भी टारगेट कर सकते हो, ऐसे कीवर्ड्स को भी टारगेट कर सकते हो जहां पे कंपटीशन कम है। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है, लैंग्वेज बैरियर। आपको स्पेनिश नहीं आती है तो आप स्पेनिश में Blog कैसे लिख सकते हो। तो अभी राइट नाउ मैं सारा तरीका आपके साथ शेयर करूंगा कि आप कैसे स्पेनिश में, उर्दू में या किसी दूसरी लैंग्वेज में Blog स्टार्ट कर सकते हो। जैसे, अ, अरेबिक में आप Blog स्टार्ट कर सकते हो। सऊदी अरेबिया है, जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं वहां पे अरेबिक लैंग्वेज चलती है। तो क्या लोग गूगल पे सर्च नहीं करते होंगे? वो अरबी में सर्च करते हैं। तो आप अरेबिक लैंग्वेज में Blog सेटअप कर सकते हो। फिलहाल यहां पे एग्जाम्पल लेंगे हम स्पेनिश लैंग्वेज का। तो मैंने पूरा आपके लिए एक सेटअप रेडी किया है, पूरा रोड मैप है। वन बाय वन हम स्टेप्स को फॉलो करते चलेंगे और एक अच्छा और सक्सेसफुल Blog बनाने की कोशिश करेंगे। सो राइट नाउ हम चलते हैं अपनी स्क्रीन पे। अब टोटल पांच स्टेप्स हैं हमारे पास। सबसे पहले चीज हमें निश सेलेक्ट करना होता है। निश बेसिकली क्या होता है, आपके Blog का एक टॉपिक होगा, इसको डिटेल में भी समझेंगे। फिर कीवर्ड रिसर्च करना हम सीखेंगे। कीवर्ड रिसर्च बहुत जरूरी है, एक Blog को कामयाब बनाता है उसका प्रॉपर कीवर्ड रिसर्च। तो मैं आपको डिटेल में सिखाऊंगा आप कैसे कीवर्ड रिसर्च करोगे जैसे बड़े ब्लॉगर्स करते हैं। Blog कंटेंट को राइट करना हम सीखेंगे, देन Blog को सेटअप करना सीखेंगे। और भाई मकसद हमारा क्या है Blog बनाने का, उससे कमाई होनी चाहिए। सबसे बेस्ट, सबसे पॉपुलर तरीका क्या है, गूगल एडसेंस। अभी तक फिलहाल हर एक बंदा गूगल एडसेंस का अप्रूवल ही अपने blog पे लेना चाहता है। तो मैं आपको बताऊंगा आपको किन किन स्टेप्स को फॉलो करके अपने blog को गूगल एडसेंस अप्रूवल के लिए रेडी करना है। तो पहले चलते हैं निश सिलेक्शन पे। अब ये निश असल में है क्या चीज? निश बेसिकली आपके blog का टॉपिक होता है जिसके बारे में आप आर्टिकल्स लिखते हो, जैसे कि हेल्थ निश हो गया। अब सिर्फ आप हेल्थ के बारे में ही आर्टिकल्स लिखते हो, आप सभी चीजों के बारे में नहीं लिख सकते। आपको एक निश चूज करना होता है और उसी निश से रिलेटेड आप डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स को पब्लिश करते हो अपने blog पे। जैसे हेल्थ निश है, बट हेल्थ एक ब्रॉड निश है। ब्रॉड निश मतलब काफी बड़ा निश है। हेल्थ के अंदर स्किन केयर भी आता है, हेयर केयर भी आता है, नेल्स केयर भी आता है, डाइट भी आती है, कई सारे मल्टीपल माइक्रो निश आते हैं, इन्हें माइक्रो निश कहेंगे। जैसे स्किन केयर है ना, ये एक माइक्रो निश कहलाएगा। हेयर केयर है, ये एक माइक्रो निश कहलाएगा। नेल्स केयर है, ये एक माइक्रो निश कहलाएगा। ठीक है, तो कई सारे माइक्रो निश मिल करके एक ब्रॉड निश बनाते हैं। बट स्टार्ट अगर आप कर रहे हो ना blog, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप माइक्रो निश को चूज करो, आप एक माइक्रो निश blog स्टार्ट करो। जैसे कि आप सिर्फ स्किन केयर के ऊपर ही एक blog बना सकते हो, उसमें आप सिर्फ स्किन केयर से रिलेटेड ही आर्टिकल्स पब्लिश करोगे, तो गूगल को आपके blog को पहचानने में आसानी होती है और आपका blog जल्दी सक्सेसफुल हो पाता है। इसी तरह से अगर हम कोई दूसरा निश चूज करें, जैसे कि ऑटोमोबाइल से, ऑटोमोबाइल में गाड़ी वाड़ी से रिलेटेड जो भी इंडस्ट्री है, तो ये एक ब्रॉड निश हो गया। भाई ऑटोमोबाइल में कार्स भी आती हैं, मोटर बाइक्स भी आती हैं, इलेक्ट्रिक बाइक्स भी आती हैं, हैवी ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स भी आते हैं, कई सारे multiple type of micro niche को मिलाकर एक ब्रॉड निश बन रहा है ऑटोमोबाइल। तो आप सिर्फ एक ही माइक्रो निश पकड़ सकते हो, जैसे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स। आप सिर्फ इलेक्ट्रिक कार्स के बारे में या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अगर आप डिवाइड करोगे ना, तो इलेक्ट्रिक कार्स हो गया और इलेक्ट्रिक मोटर बाइक्स हो गई, तो ये नैनो निश कहलाएगा। मतलब ऑटोमोबाइल्स जो है वो ब्रॉड निश है, फिर ऑटोमोबाइल्स में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स एक माइक्रो निश आ गया। अब आप चाहो तो माइक्रो निश को भी डिवाइड कर सकते हो दो पार्ट्स में, तो एक हो गया इलेक्ट्रिक मोटर बाइक्स और दूसरा हो गया इलेक्ट्रिक कार्स। तो ये इलेक्ट्रिक मोटर बाइक और इलेक्ट्रिक कार ये नैनो निश कहलाते हैं, बट माइक्रो निश को टारगेट करना फिलहाल ज्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। एक और टॉपिक हमारे सामने है, जैसे कि स्मार्टफोन्स हो गया है ना, मोबाइल फोन्स वगैरह, कई सारे लोग को इंटरेस्ट होता है, तो स्मार्टफोन तो भाई बहुत बड़ा माइक्रो निश हो गया, बट इसके अंदर आईफोन के चार्जर्स हैं जैसे, तो आईफोन चार्जर के ऊपर आप पूरा blog स्टार्ट कर सकते हो और ये एक माइक्रो निश होगा। अच्छा, आईफोन चार्जर क्यों ज्यादा बेनिफिशियल हो सकता है, इसके पीछे भी एक रीजन है। रीजन ये है, देखो अभी एप्पल ने अपने आईफोन्स के साथ में चार्जर देना बंद कर दिया है। जब चार्जर बॉक्स के अंदर मिल ही नहीं रहा है तो लोग चार्जर सेपरेटली खरीदते हैं। अब या तो वो ऑफलाइन मार्केट से खरीदेंगे या ऑनलाइन खरीदेंगे। खरीदने से पहले वो उस चार्जर का रिव्यू वगैरह भी चेक करने की कोशिश करते हैं, कौन सा चार्जर बेस्ट है उनके फोन के लिए। कई सारे डिफरेंट डिफरेंट क्वेरीज है आईफोन चार्जर से रिलेटेड। तो आप आईफोन चार्जर के ऊपर ही एक माइक्रो निश blog शुरू कर सकते हो। सो आई होप आपको समझ में आया होगा निश क्या होता है, ब्रॉड निश क्या होता है और माइक्रो निश क्या होता है, एंड एक और नैनो निश क्या होता है। ठीक है, तो यहां पर हम आईफोन चार्जर को ही एज अ माइक्रो निश लेकर के चलते हैं और इस पूरे वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप आईफोन चार्जर से रिलेटेड कीवर्ड रिसर्च कैसे करोगे, कंटेंट कैसे राइट करोगे, blog को सेटअप कैसे करोगे। अब हमारा निश चलो डिसाइड हो गया, आईफोन चार्जर।
अब हम कीवर्ड रिसर्च की तरफ बढ़ते हैं। हमें अभी पता करना होगा आईफोन चार्जर से रिलेटेड ऐसी कौन-कौन सी क्वेरीज हैं जो लोग गूगल पे टाइप करते हैं, कहां पर, स्पेन में। तो आपको ब्राउजर के न्यू टैब में ओपन करना है translate dot Google dot com. Google की ट्रांसलेशन वाली ऑफिशियल वेबसाइट है जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे आप एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम प्राइमरी वर्ड्स को टाइप करते हैं और यहाँ पर उसका ट्रांसलेटेड वर्ड या ट्रांसलेटेड सेंटेंस आपको देखने को मिलेगा। तो इंग्लिश से हमें चेंज करना है स्पेनिश में, तो आप यहाँ चूज करोगे स्पेनिश लैंग्वेज। अगर आपको यहाँ नहीं दिख रही है तो आप एरो का यूज करना और यहाँ पे कई सारे लैंग्वेजेस के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। नाउ अब इंग्लिश में हमें टाइप करना है I P H O N E C H A R G E R, iPhone charger. तो भाई हम लोग India में, यूएस वगैरह में तो ऐसे ही लिखते हैं ना, I P H O N E charger English words में। बट स्पेन में जब गूगल चलता है तो वहां पे लोग कैसे सर्च करते हैं, कार्गाडोर डी आईफोन। ये बेसिकली ट्रांसलेशन है आईफोन चार्जर का। अब हमें चेक करना है कि इस कीवर्ड को स्पेन में लोग कितनी बार हर महीने सर्च करते हैं गूगल पे। तो हम यहाँ पे एक फ्री टूल यूज करेंगे, A H R E F S dot com, ठीक है। A H R F dot com पे हम आ गए। आपको स्क्रॉल डाउन करना है और फुटर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा कीवर्ड जनरेटर, इस पर आप क्लिक करोगे। ये ए एच आर एफ का फ्री टूल है जो कीवर्ड जनरेट करने में आपकी हेल्प करेगा। अब उस कीवर्ड को आप यहां पेस्ट करो जो स्पेनिश लैंग्वेज में होता है। ड्रॉप डाउन में से आपको उस कंट्री को चूज करना है जिस कंट्री में आप इस कीवर्ड का ट्रैफिक या सर्च वॉल्यूम वगैरह देखना चाहते हो। तो यहां पे हम टाइप करेंगे स्पेन, ठीक है। Now let's click on find keywords. All right, so Ahrefs ने हमारे सामने कई सारे रिलेटेड कीवर्ड्स भी निकाल के दिए हैं। तो सबसे पहले चीज आपको समझना होगा कीवर्ड क्या है, कीवर्ड डिफिकल्टी क्या है और वॉल्यूम क्या है। कीवर्ड बेसिकली वो क्वेरी होती है जो लोग गूगल पे टाइप करते हैं, तभी गूगल रिलेटेड रिजल्ट्स दिखाता है। केडी का मतलब होता है कीवर्ड डिफिकल्टी। हर एक कीवर्ड को 100 में से कुछ मार्क्स दिए जाते हैं। अगर कीवर्ड डिफिकल्टी कम है, 0 है, 1 है, 2 है, 20 से नीचे है तो हमारे लिए गुड न्यूज है, क्योंकि कीवर्ड डिफिकल्टी कम होने का मतलब यह है कि दूसरे कॉम्पिटिटर्स अभी इस कीवर्ड पे काम नहीं कर रहे हैं, कर रहे हैं तो बहुत कम लोग हैं जो इस कीवर्ड को टारगेट करके अपने Blog को रैंक करवा रहे हैं, ठीक है। तो कीवर्ड डिफिकल्टी यहां पे कम है इस पर्टिकुलर कीवर्ड की, तो ये अच्छी बात है। देन आफ्टर वॉल्यूम, अब ये क्या है, 1.9 के, के रिप्रेजेंट करता है 1000 को। हर महीने गूगल पे कितनी बार इस कीवर्ड को स्पेन में सर्च किया जाता है, तो हर महीने 1900 बार इस कीवर्ड को गूगल पे टाइप किया जाता है। इसी तरह से दूसरा कीवर्ड है कार्गाडोर डे आईफोन ओरिजिनल, है ना, मतलब आईफोन का ओरिजिनल चार्जर इसका मतलब निकलता होगा। तो 500 का सर्च वॉल्यूम हर महीने का है और कीवर्ड डिफिकल्टी 0 है। कई सारे और भी कीवर्ड्स यहाँ पे हैं और सभी की कीवर्ड डिफिकल्टी ऑलमोस्ट मुझे 0 दिख रही है, सर्चेस ठीक ठाक है। अब आपको ऐसा लग रहा होगा बीइंग एज अ बिगिनर कि यार 500 का ट्रैफिक असल में होता ही कितना सा है। अगर महीने में 500 लोग मेरे Blog पे आएंगे, 500 आपके Blog पे तो आएंगे नहीं, दूसरे भी लोग इस कीवर्ड पे काम कर रहे होंगे, तो हो सकता है 20 लोग आपको मिले, 20 लोग दूसरे ब्लॉग पे जाएं और रिमेनिंग किसी और ब्लॉग पे जाएं, है ना। तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि 500 का ट्रैफिक तो बहुत कम है। अब इसको आप इस तरह से समझो, आपने एक नया ब्लॉग बनाया है, ठीक है, बिल्कुल फ्रेश ब्लॉग है। जब नया ब्लॉग होता है तो गूगल के सामने आपके डोमेन की कोई डोमेन अथॉरिटी नहीं है, बिल्कुल जीरो है, कोई इज्जत नहीं है आपके डोमेन की। अगर ऐसा ब्लॉग जिसको अभी अभी बनाया गया है उस पर जीरो ट्रैफिक आ रहा है, बट एक टाइम के बाद एक, दो, चार सौ, दो सौ लोग आने लग जाएं, तो गूगल के सामने उस डोमेन की डोमेन अथॉरिटी बिल्ड होना शुरू हो जाती है, यानी गूगल के सामने उस डोमेन की इज्जत बनना शुरू होती है। तो भाई जीरो ट्रैफिक से बेटर है कि एटलीस्ट आपके ब्लॉग पे थोड़ा बहुत ट्रैफिक आना चाहिए। स्टार्टिंग में आपको सिर्फ ट्रैफिक पे ध्यान देना है, आपको हजारों मिलियंस का लाखों का ट्रैफिक नहीं देखना है, सिर्फ ट्रैफिक पे फोकस करो, चाहे 20 लोग ही क्यों ना आए, चाहे 50 लोग ही क्यों ना आए, बट ट्रैफिक आना चाहिए, क्योंकि आपके ब्लॉग की सक्सेस डिपेंड करती है आपके डोमेन की डोमेन अथॉरिटी पे, ठीक है। तो धीरे-धीरे आपके डोमेन की अथॉरिटी बिल्ड तभी होगी जब आपके ब्लॉग पे रेगुलर ट्रैफिक आना शुरू होगा, चाहे 50 लोग आ रहे हैं, 100 लोग आ रहे हैं, बट डेली आ रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज पे आपको फोकस करना है। तो कई सारे आपको कीवर्ड आइडियाज यहां पे मिल जाएंगे। तो मेरे हिसाब से ये वाला कीवर्ड सबसे सही है फिलहाल। अभी इस पे कीवर्ड डिफिकल्टी जीरो दिख रही है और सर्च वॉल्यूम भी ठीक ठाक है। इस वाले कीवर्ड को भी हम ले सकते हैं, ये भी ठीक है, 500 का सर्च वॉल्यूम है और ऑलमोस्ट रिलेटेड कीवर्ड ही है। दोनों कीवर्ड्स के लिए अपने आर्टिकल को रैंक करवा सकते हैं, ठीक। तो हमारा कीवर्ड तो भाई ये हो गया, इसे मैंने यहां से कॉपी कर लिया, ठीक है। ये इस पेज चलो ओपन ही रखते हैं। अब ये तो हमारा फ्री मेथड था, पेड मेथड होता है सेमरश। एचरेफ्स फ्री है तो 100% एक्यूरेट रिजल्ट्स ये नहीं दिखाता है, ठीक है। जब आप ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हो तो भाई आपके पास इतने पैसे नहीं है कि आप एक्सपेंसिव कीवर्ड टूल में इन्वेस्टमेंट कर सको, इसीलिए मैंने एचरेफ्स का फ्री टूल यूज़ करने की सलाह दी है। आप इसको स्टार्टिंग में यूज़ कर सकते हो। 100% एक्यूरेट रिजल्ट ये नहीं दिखाएगा, बट एटलीस्ट आपको इतना आइडिया तो हो जाएगा कि हमें इस कीवर्ड को चूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक। अब हम पेड टूल की तरफ चलते हैं जो कि है सेमरश। सेमरश को आप कैसे यूज़ कर सकते हो और सेमरश को 14 डेज तक आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भी यूज़ कर पाओगे। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो ये है मेरा सेमरश का अकाउंट। जब आप साइन अप कर लोगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। नाउ लेफ्ट हैंड साइड पे कई सारे मेन्यूज हैं, आपको जाना होगा कीवर्ड ओवरव्यू पे और ये है कीवर्ड ओवरव्यू का पेज। अब यहाँ पर भी सेम तरीका है कीवर्ड रिसर्च करने का। तो आपको पहले तो अपना कीवर्ड यहाँ पर कुछ इस तरह से पेस्ट कर देना है। देन कंट्री में फिर से हम चूज करेंगे क्या, Spain, S P A I N. Location को आपको एज इट इज छोड़ देना है and then we need to click on search. अब सेमरश एक ऐसा टूल है जो आपको डिटेल में एनालिसिस करके इस कीवर्ड का पूरा ए बी सी डी निकाल करके देगा। तो सेमरश पे हमें मोस्टली एक्यूरेट रिजल्ट ही देखने को मिलता है। ए एच एस फ्री है भाई, फ्री का माल है, थोड़ी तो कमी होगी उसमें, ये पेड है इसलिए ये एग्जैक्ट रिजल्ट तक पहुंच जाता है। तो ओवरऑल इस कीवर्ड का जो सर्च वॉल्यूम है ना स्पेन में, वो तकरीबन ढाई हजार का है, मतलब ढाई हजार बार हर महीने इस कीवर्ड को सर्च किया जाता है। और टोटल डिफिकल्टी कितनी है, 25% इस पर्टिकुलर कीवर्ड की, जबकि एचरेफ्स हमें जीरो दिखा रहा था, बट कोई इशू नहीं है। जीरो से 20-25 तक की अगर कीवर्ड डिफिकल्टी है तो वो हमारे लिए ठीक है, क्योंकि ऐसे कीवर्ड्स पे कंपटीशन कम होता है।
और सबसे अच्छा तरीका है समझने का भाई कि इस कीवर्ड को हमें टारगेट करना चाहिए या नहीं, जो कीवर्ड डिफिकल्टी है ना ग्रीन कलर से रिप्रेजेंट होती है। कई सारे कीवर्ड वेरिएशंस हैं, व्यू ऑल पे चलते हैं। टोटल अट्ठारह सौ अड़सठ रिलेटेड कीवर्ड्स हमें सेमरश ने निकाल करके दिए हैं। सेमरश काफ़ी कमाल का टूल है और जितने भी बड़े-बड़े ब्लॉगर्स हैं ना, वो इसी टूल को यूज़ करते हैं। कीवर्ड की सारी कहानी है, उन्हें यहाँ से पूरा ए बी सी डी मिल जाता है। अपने कॉम्पिटिटर्स की एनालिसिस भी बहुत ईजिली कर लेते हैं। तो मैं आपको फटाफट दिखाता हूँ कि कुछ ऐसे पॉइंट्स जिसको आपको ध्यान देना चाहिए किसी भी कीवर्ड को चूज़ करने से पहले। अब जैसे ये वाला कीवर्ड है ना, कार्गाडोर डी आईफोन, तो यहाँ पर सर्च वॉल्यूम ढाई हज़ार का दिखा रहा है। ट्रेंड का चार्ट भी आपको देखने को मिलता है। ट्रेंड क्या बता रहा है, देखो चार्ट हमेशा ऊपर की तरफ ही है, मतलब ये कीवर्ड मोस्टली ट्रेंडिंग है स्पेन में, लोग कंटिन्यू सर्च कर रहे हैं, डेली सर्च कर रहे हैं। ट्रेंड का चार्ट बढ़ा हुआ है। जबकि यहाँ पे देखो ये वाला चार्ट उठा, फिर नीचे गिरा, फिर उठा, मतलब कई बार सर्चेस कम हो जाती हैं, कई बार ज़्यादा हो जाती हैं, बट इस वाले कीवर्ड का चार्ट कंटिन्यू ऊपर की तरफ ही जा रहा है। कीवर्ड डिफिकल्टी 25 है, ईजी है, देखो लिख के भी आ रहा है। You will need quality content focused on the keywords intent, बस आपको अच्छा कंटेंट राइट करना है और आप इजीली रैंक कर सकते हो। देन यहाँ पे दिया हुआ है सीपीसी यानी कॉस्ट पर क्लिक, कितना दे रहा है, 0.13 यूएस डॉलर्स। अगर गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको मिल जाता है और कोई भी यूजर अगर उस ऐड पे क्लिक करेगा तो एक क्लिक का आपको 0.13 यूएसडी मिलेगा। तो सीपीसी भी ठीक ठाक है, एक नए ब्लॉगर के लिए तो बढ़िया ही है। रिजल्ट्स का मतलब क्या है, 16.7 मिलियन रिजल्ट्स। अब इसका मतलब असल में निकलता क्या है, रिजल्ट का मतलब यह है कि इस पर्टिकुलर कीवर्ड को जब लोग स्पेन में टाइप करते हैं तो टोटल कितनी वेबसाइट से कितने ब्लॉग्स गूगल सर्च रिजल्ट्स में दिखाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि फर्स्ट पेज पे दिखाता है, गूगल के डेटाबेस से कितने पेजेस गूगल के रिजल्ट्स में दिखाई देते हैं जब कोई भी यूजर इस कीवर्ड को स्पेन में गूगल के सर्च बॉक्स में टाइप करके एंटर पुश करता है। 16.7 मिलियन ब्लॉग्स रैंक कर रहे हैं इस कीवर्ड के लिए, है ना। तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, आपको इन 16 मिलियन को क्रॉस करके आना पड़ेगा, तो उनसे भी अच्छा कंटेंट आपको लिखना पड़ेगा। वहीं अगर बात करें इस कीवर्ड की, कार्गाडोर डी आईफोन ओरिजिनल, अगर आपने वर्ड ओरिजिनल लगा दिया है, इसका सर्च वॉल्यूम भले कम है, 590 है, बट ट्रेंडिंग वाला जो चार्ट है वो भी ठीक ठाक बना हुआ है, कंटिन्यू सर्चेज हैं। केडी ज़रूर कितनी हो गई, 32, तो पॉसिबल है आप रैंक कर सकते हो कंटेंट अगर आप अच्छा लिख देते हो। बट यहां पर अगर आप गौर करोगे रिजल्ट्स में सिर्फ 94 ब्लॉग्स हैं जो रैंक कर रहे हैं इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए। तो आपके सामने कंपटीशन बहुत छट गया है, आपको सिर्फ 94 लोगों को ही पीछे करना होगा। अच्छा कंटेंट लिखो, बहुत ईजिली आप रैंक कर जाओगे। टू बी वेरी ऑनेस्ट बहुत आराम से रैंक कर सकते हो। कहाँ 16 मिलियन, आई मीन ऑलमोस्ट 17 मिलियन है ये, और कहाँ 94 वेबसाइट्स। तो क्या आप इजीली रैंक नहीं कर सकते? डेफिनेटली कर सकते हो। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जिसका हमें ध्यान देना होता है, हमें एनालिसिस प्रॉपर करनी है। सबसे ज़्यादा टाइम आपको रिसर्च में ही देना होता है। मोस्टली लोग क्या करते हैं, फटाफट लिया, कंटेंट लिखा, ब्लॉग पे पब्लिश कर दिया, दैट्स इट, और बैठे हैं कि अब ट्रैफिक आना शुरू हो जाए, भाई हमारे पास पैसे बनने शुरू हो जाए। तो ऐसा नहीं होता है।
रिसर्च करो प्रॉपर तरीके से, आपको ट्रैफिक भी अच्छा मिलेगा और हमेशा लॉन्ग टर्म की सोचो, शॉर्ट टर्म की मत सोचो, ठीक। तो हमारा कीवर्ड अब क्या है, हम ये वाला कीवर्ड नहीं लेंगे, हमारा कीवर्ड रहेगा ये वाला, ठीक है। इस कीवर्ड को हम टारगेट करेंगे। हम खाली सर्च वॉल्यूम के बेसिस पे डिसाइड नहीं कर सकते कि ये कीवर्ड हमारे लिए सही है। हम इसके बेसिस पे डिसाइड करेंगे कि रैंकिंग ब्लॉग्स अगर कम है तो भाई इनको पीछे करना आसान होगा। एटलीस्ट 590 का तो सर्च वॉल्यूम हम ले सकते हैं ना, 590 नहीं 250 का तो हमें मिलेगा ना, जीरो से तो बेटर है, ठीक। तो ये हमारा कीवर्ड हो गया। तो हमने सेमरश और एएचआरएफ दोनों में कीवर्ड रिसर्च करना तो सीख लिया है। अब अगला स्टेप क्या है, ब्लॉग राइटिंग। अब मैं जानता हूं आपको लिखना नहीं आता है, आप स्पेनिश भाषा में नहीं लिख सकते हो, तो आप कैसे ब्लॉगिंग करोगे? बहुत आसान तरीका है, बहुत बहुत आसान है, ठीक है। पहली चीज तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए आईफोन चार्जर ओरिजिनल, क्योंकि स्पेनिश में कुछ भी कहते हैं बट अभी हम इंग्लिश वाला वर्ड लेके चलते हैं, आईफोन चार्जर ओरिजिनल, ये जो कीवर्ड है ना, इससे रिलेटेड हम अपने आर्टिकल में क्या लिखें, किन पॉइंट्स को कवर अप करें। हमें वो आइडिया जनरेट नहीं हो रहा है कि हम किन हेडिंग्स को कवर अप करें। कंटेंट तो बात की बात है, लॉन्ग पैराग्राफ्स तो बात की बात है, अभी हमें यही नहीं समझ में आ रहा है कि आईफोन चार्जर ओरिजिनल इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए हम अपने आर्टिकल में किन टॉपिक्स को कवर अप करें। तो उसके लिए हम चैट जीपीटी की हेल्प लेंगे। हम चैट जीपीटी से आइडियाज जनरेट करवाएंगे कि हम किन किन टॉपिक्स को अपने ब्लॉग में कवर अप करेंगे। तो अब चैट जीपीटी का रोल यहां से शुरू होता है। आपको सिंपली चैट जीपीटी की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी है, जो कि है chat dot open A I dot com. एक free of cost account create कर लेना। हालांकि मैं चैट जीपीटी का पेड वर्जन यूज कर रहा हूं, बट आपके एंड पे 3.5 वर्जन दिखाएगा जो 100% फ्री है। तो चलो मैं भी फ्री वाला वर्जन आपके साथ यूज करूंगा। अब यहां पर इसे हम एक प्रॉम्प्ट देंगे। प्रॉम्प्ट आपको कुछ ऐसा लिखना है, I want to write a blog post in the Spanish language. The focus keyword, focus keyword का मतलब ऐसा कीवर्ड जिसके लिए हम रैंक करवाना चाहते हैं। फोकस कीवर्ड इज, और डबल कोट में आप उस कीवर्ड को पेस्ट कर दो। I don't know what to write in my article, can you suggest me some points which I can cover up in my blog post. ठीक है, तो मैंने इसको क्या प्रॉम्प्ट दिया है कि मैं एक ब्लॉग पोस्ट स्पेनिश लैंग्वेज में लिखना चाहता हूं। फोकस कीवर्ड कार्गाडोर डी आईफोन ओरिजिनल है। I don't know, मुझे नहीं मालूम है कि आर्टिकल में क्या लिखूं, क्या तुम मुझे कुछ पॉइंट्स सजेस्ट कर सकते हो जिनके बारे में मैं लिख सकूं। एंटर पुश करो। अब चैट जीपीटी आपको कोई अच्छे कंटेंट आइडियाज जनरेट करके देगा। देखो यहां पे इसने प्रॉपर तरीके से हमें कई सारे हेडिंग्स दी हैं, कई सारे पॉइंट्स दिए हैं, फटाफट इसने दे दिया। सबसे पहले क्या दिया है, इंट्रोडक्ट, पता नहीं क्या क्या लिखा है। तो चलो इसको एक काम करते हैं, यहां से कॉपी करते हैं। अब ये इंग्लिश फॉन्ट्स या इंग्लिश लेटर्स का तो यूज किया गया है, लेकिन लिखा क्या है वो समझ नहीं आ रहा है। तो यहां से इसे आप पहले कॉपी करोगे, देन गूगल ट्रांसलेट पे जा करके और यहां से हम एक काम करते हैं, लैंग्वेज को चेंज करते हैं। अभी स्पेनिश से इंग्लिश हो गया है, आप सिंपली यहां पर पेस्ट कर दो।
Introduction to the importance of an original charger, ये इसका मतलब निकलता है। अब आपको ज़रूर ऐसा लग रहा होगा बड़ी माता बच्ची है, पहले वहाँ से स्पेनिश में कॉपी करो, यहाँ पे फिर इंग्लिश में ट्रांसलेट करो। भाई ब्लॉग से पैसे कमाने हैं ना, पैसे कमाने हैं, थोड़ी तो मेहनत करनी पड़ेगी। चैट जीपीटी आपको आइडियाज़ जनरेट करके दे रहा है, बट लैंग्वेज ट्रांसलेशन आपको मैनुअली तो करना नहीं है ना। गूगल का फ्री टूल दिया हुआ है, कॉपी पेस्ट ही तो करना है, तो एटलीस्ट आपको समझ में आ रहा है। पैसे कमाने हैं दोस्त तो मेहनत तो देखो करनी पड़ेगी। आप सोचो बैठे बैठाए पैसे मिल जाए तो कोई नहीं कमा पाता बैठे बैठाए, मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। अभी तक अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है, जानकारी आपको काम की लग रही है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, ठीक है। चलो तो ये हमारे सामने इसका मतलब निकला, introduction to the importance of an original charger. पहला पॉइंट इसने ये किया है, चैट जीपीटी पहला पॉइंट हमें ये सजेस्ट कर रहा है कि हमें ओरिजिनल चार्जर का इंपॉर्टेंस एक्सप्लेन करना चाहिए। कॉपी कर लो यहाँ से, ठीक है, इस हेडिंग को। अब चलो गूगल पे, आसान तरीका बताऊंगा। गूगल पे इस क्वेरी को टाइप कर दो और यहाँ पे एक काम और करना, introduction to the importance of an original charger है ना, आप इसको यहाँ से हटा दो इंट्रोडक्शन, क्योंकि तो हमारे लिए कमांड था। अब सिंपली हम एंटर पुश करते हैं। आपको कई सारी वेबसाइट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगी, जैसे the importance of using the right charger for your phone. चलो इसे ही ओपन करते हैं। किसी ने पहले से लिख रखा है, ये फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहा है, मतलब इसका कंटेंट बहुत बढ़िया होगा। तो हम इंस्पिरेशन लेंगे इस आर्टिकल से कि भाई इसने ऐसा क्या लिखा है। तो यहाँ पर आप थोड़ा बहुत इसको पढ़ लेना और कुछ पॉइंट्स यहाँ पे दिए हैं, जैसे why using the right charger is important है ना, इस पॉइंट को पकड़ो यहाँ पे, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। देन आपके पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होगा, या अगर आप मैक पे हो तो पेजेस यूज करना, और इस पूरे पैराग्राफ को आप यहाँ पे कुछ इस तरह से पेस्ट करोगे। ये ओरिजिनल तरीका बता रहा हूँ, आपको मैनुअली अपने आर्टिकल को राइट करना है अगर रैंक करवाना है, ठीक। अब यहाँ पर देखो एक सेंटेंस क्या लिखा है, using this suitable charger for your phone is incredibly important to ensure its safety and efficiency. एक एक सेंटेंस को आप अपने वर्ड्स में रीराइट करो। ये एक ऐसा तरीका है जो मैंने अपने स्टार्टिंग के डेज में यूज़ किया था और इसकी हेल्प से मेरे कई सारे आर्टिकल गूगल के फर्स्ट पेज पे आज तक रैंक कर रहे हैं। एक आर्टिकल मैं आपको दिखा देता हूँ फटाफट। तो हम चलते हैं सफारी पे, ये पूरा रीसेटेड ब्राउजर है, एक बार फिर से इसको रीसेट ही मैं कर देता हूँ, चलो, ताकि कोई भी कैश्ड रिजल्ट आपको ना दिखाई दे। हम गूगल पे आ गए और यहाँ पर टाइप करते हैं why WordPress is better than other C M S, है ना। इसको अगर हम चूज करें तो यहाँ पे देखो एक वेबसाइट रैंक कर रही है वैल्यू कोडर्स की और दूसरी वेबसाइट रैंक कर रही है मेरी वेबसॉफ्ट ग्लोबल डॉट कॉम इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए। कितने रिजल्ट्स आ रहे हैं यहाँ पे, one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, तीन करोड़ बावन लाख रिजल्ट्स में से मेरी वेबसाइट या मेरा आर्टिकल सेकंड नंबर पे रैंक कर रहा है। आप अपने एंड पे भी जरूर इस क्वेरी को टाइप करना और मुझे कमेंट करके बताना कि मेरा ब्लॉग आपके एंड पे किस पोजीशन पे रैंक कर रहा है। और ये आर्टिकल मैंने कब लिखा था, 2019 में पब्लिश किया था। तो मैंने सेम यही तरीका यूज किया था जो अभी आपको बताने जा रहा हूं। किसी दूसरे ब्लॉग का मैंने आर्टिकल उठाया पहले, उसके पूरे सेंटेंस को पढ़ा, मुझे अच्छा लगा तो मैंने उसको अपने वर्ड्स में रीराइट किया। खुद मेहनत करी ना मैंने, एटलीस्ट मैंने इस पूरे सेंटेंस को रीराइट किया। तो आप भी रीराइट कर सकते हो। कोई ऑटोमेटिक टूल यूज करने से बेटर है कि आप मैनुअली इसको रीराइट करो, तो आपको रिजल्ट जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है, इसे हम बंद करते हैं। तो यहां पर अब एक काम कर सकते हैं, इस सेंटेंस को मैं कैसे रीराइट कर सकता हूं। यहां पे लिखा है using the suitable charger for your phone is incredibly important to ensure its safety and efficiency. तो यहां पे मैं इसको ऐसा कुछ लिख सकता हूं, it is very important for your iPhone safety and efficiency to use an original charger. ठीक है, इस सेंटेंस को मैं कुछ इस तरह से रीराइट कर सकता हूं। दोनों का मतलब ऑलमोस्ट सेम निकल रहा है, लेकिन ये जो मैंने सेंटेंस यहाँ पे लिखा है ना, ये 100% ओरिजिनल सेंटेंस है। सेम सेंटेंस को मैंने रीराइट किया है बट अपने वर्ड्स में रीराइट किया। यहाँ पे फ़ोन लिखा था, मुझे आईफोन के लिए अपना आर्टिकल ऑप्टिमाइज करना है तो मैंने यहाँ पे आईफोन वर्ड यूज़ किया है। इसी तरह से जो दूसरा सेंटेंस यहाँ पे लिखा है, Using the wrong charger can cause the device to malfunction, lead to slow charging times or cause the device to overheat. अब इसको मैं कैसे रीराइट करूंगा? If you use a wrong iPhone charger, then it will lead, then it will result होगा ना, लीड नहीं होगा, then it will result in malfunctioning of your device or maybe result in slow charging, है ना, ये भी हो सकता है। अब हम एक काम कर सकते हैं, क्या करेंगे, जो ऊपर वाला सेंटेंस है इसको रिमूव कर दो और यहाँ पे ये वाला जो सेंटेंस है इसको मैंने रिमूव कर दिया। तो यहाँ से यहाँ तक 100% ओरिजिनल बिल्कुल सेंटेंस मैंने राइट किया है और मुझे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ा कि मैं क्या लिखूं। गूगल ऑलरेडी जो ये हमारे सामने वेबसाइट आई है ना, कहाँ गई वेबसाइट वो वाली, I think ये वाली वेबसाइट है ना, mobile beat dot com dot A U, इसके आर्टिकल को पहले से ही फर्स्ट पोजीशन पे रैंक करवा रहा है, मतलब गूगल को इसका कंटेंट काफ़ी अच्छा लगा है। तो हम भी सेम कंटेंट लिख रहे हैं लेकिन अपने वर्ड्स में लिख रहे हैं ताकि डुप्लीकेट कंटेंट ना हो, प्लेगरिज्म ना हो। तो हमने यहाँ पे अपने हिसाब से पूरे सेंटेंस को रीराइट कर लिया है। I know थोड़ा टाइम जरूर लगेगा बट फिर भी इस मेथड से आप रिजल्ट जनरेट कर पाओगे, अपने ब्लॉग को रैंक करवा पाओगे। प्लस आपको ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा कि आखिर मैं लिखूं क्या इस पर्टिकुलर कीवर्ड से रिलेटेड अपने ब्लॉग पोस्ट में। तो आपको कंटेंट का आइडिया देखो यहां से मिल गया है कि आपको कंटेंट कैसे लिखना है। तो एक एक करके आप क्या करोगे ना, फिलहाल इसको तो मैं यहां से डिलीट कर देता हूं। एक एक करके आप चैट जीपीटी पे जाना, यहां पे जैसा अभी कह रहा था ना इंट्रोडक्शन के अंदर आप इन पॉइंट्स को एक्सप्लेन कर देना, तो इसको फिलहाल हम ट्रांसलेट नहीं करेंगे।
अगला पॉइंट क्या है, कोमो आइडेंटिफिकर कुछ करके लिखा हुआ है, इसे मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। पहले समझता हूँ कि चैट जीपीटी हमसे क्या लिखवाना चाह रहा है। हम जाएंगे सीधा गूगल ट्रांसलेट पे और यहाँ पे स्पेनिश से सीधा कर देंगे इंग्लिश, और मैंने इसको यहाँ पे टाइप किया तो इसका मतलब क्या निकलता है, how to identify an original charger. Original charger को हम कैसे पहचानें। तो आप सिंपली इसको यहाँ से ऐसे कॉपी कर सकते हो, वापस फिर से गूगल पे जाना, ठीक है, यहाँ पे सर्च करना कोई एक आर्टिकल जो टॉप पोजीशन पे रैंक कर रहा है, जैसे इसका देखो रैंक कर रहा है, how to spot if your phone charger is fake, click करो। अगर इसका आर्टिकल फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहा है मतलब गूगल को पसंद आया, बट आई थिंक इनका थोड़ा सा एच टी टी पी एस का इशू है तो हम फिलहाल इनकी साइट पे तो नहीं जाएंगे। कार्ल केयर डॉट इन एक वेबसाइट है, इस पे चलते हैं, ठीक है। ये सेकंड पोजीशन पर रैंक कर रहा है। अब कैसे पहचानते हैं उसका पूरा कंटेंट इन्होंने यहाँ पे देखो लिख रखा है, परफॉर्मेंस चार्जिंग स्पीड है, कनेक्टर फिट, कई सारे पॉइंट्स इन्होंने यहाँ पे मेंशन किए हैं। आप पढ़ लेना, अपने वर्ड्स में इसको रीराइट कर लेना। तो डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉग्स से अगर आप कंटेंट को उठाते हो और खुद से रीराइट करते हो तो वो भी एक अच्छा तरीका है। और ये कोई पायरेसी वायरेसी नहीं है, बिल्कुल लीगल तरीका है। भाई आप दूसरे ब्लॉग को रीड कर रहे हो, फिर अपने वर्ड्स में अपना खुद का ब्लॉग पोस्ट लिख रहे हो, आप बेसिकली कॉन्टेंट आइडिया ही तो ले रहे हो ना। कंटेंट आइडिया लेना कोई गलत बात नहीं है। तो ये एक आसान तरीका है ब्लॉग पोस्ट को राइट करने का। आई होप आपको समझ में आया होगा कि आप कंटेंट राइटिंग कैसे करोगे, ब्लॉग आर्टिकल्स को लिखोगे कैसे, और इससे आप अपने ब्लॉग को रैंक करवा सकते हो ईजिली, ठीक। तो हमारे प्लान के हिसाब से भाई हमने कंटेंट आइडियाज़ भी ले लिया चैट जीपीटी से, कंटेंट को मैनुअली राइट भी कर लिया है। अब एट लास्ट हमें एफ ए क्यू जनरेट करवाने हैं, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। ये क्या बवाल है, इसको भी समझते हैं। चलते हैं वापस गूगल पे। अभी अगर आप यहाँ पे देखोगे मैंने क्वेरी टाइप की थी how to identify an original charger, मैंने ये लिखा था, एंटर पुश किया था। तो गूगल ने मुझे सबसे पहले यहाँ पे क्या दिखाया, एक ब्लॉग का लिंक दिखा दिया। मैं उस पर क्लिक करूंगा, जाऊंगा, आर्टिकल को रीड कर लूंगा। लेकिन उसी के नीचे पीपल ऑल्सो आस्क भी दिखा रहा है, एक नया सेक्शन अभी आई थिंक एक या दो साल पहले गूगल ने ऐड किया है अपने सर्च रिजल्ट्स में। तो यहां पर देखो अब ये कुछ क्वेश्चंस दिखाता है, how do I know if my charger is original. कहीं ना कहीं ये वाली क्वेरी इस क्वेरी से रिलेटेड ही है, दूसरी वाली भी है what does a fake charger look like, ये भी इससे रिलेटेड है। How do identify a charger, ये भी देखो इससे रिलेटेड है। तो ये सारे क्या होते हैं, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के रिजल्ट्स हैं जो Google automatically different different blog से फेच करके यहाँ पे दिखाता है। तो यहाँ से भी आपको ट्रैफिक मिल जाता है। जैसे कि अगर मैं फर्स्ट वाले क्वेश्चन को एक्सपेंड करूंगा, तो देखो ये क्वेश्चन कहां से उठाया गया है, विकी हाउ के एक ब्लॉग से उठाया गया है, ठीक। वहीं अगर मैं दूसरा वाला एक्सटेंड करूं तो ये देखो कहां से उठाया, मीडियम डॉट कॉम से उठाया गया है। अगेन अगर मैं तीसरा वाला यहां पे करूं तो ये कहां से है, E M P R group dot com dot A U से उठाया गया है। प्लस एक चीज आपने और नोटिस की होगी, जैसे जैसे मैं क्वेश्चंस को ओपन करता जा रहा हूं, देखो कई सारे और भी क्वेश्चंस ऐड होते जा रहे हैं जो रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। तो मतलब मल्टीपल ब्लॉग्स से ये अपने आप उन क्वेश्चंस को उठाता जाता है। अब इसे ट्रैफिक कैसे मिलता है, मान लीजिए आपका फ्रिक्वेंटली आस्क्ड वाला क्वेश्चन गूगल ने यहाँ पे फेच करके दिखा दिया, तो थोड़ा आंसर तो उसी क्वेरी से रिलेटेड यूजर को यहाँ पे देखने को मिल ही जाएगा। जब यूजर इसे रीड करेगा और उसे लगेगा कि हाँ भी आंसर ठीक ठाक है, तो वो डेफिनेटली इस लिंक पे क्लिक करेगा। लिंक पे क्लिक करते ही मेन ब्लॉग ओपन हो जाता है। तो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस को यूज करके भी आप ट्रैफिक अपने ब्लॉग पे लेकर के आ सकते हो और कई सारे लोगों ने इसका फायदा उठाया है। ठीक, अब फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस वाला सेक्शन कैसे क्रिएट करना है वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा, बट पहले अभी समझते हैं कि कौन-कौन से फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हमें अपने ब्लॉग पोस्ट में इंक्लूड करने हैं। तो सेम हमारी क्वेरी या हमारे कीवर्ड से रिलेटेड ही होने चाहिए। अब उसका आंसर भी हमें चैट जीपीटी ही देगा। हम यहाँ पे इसको एक और कमांड देते हैं, please generate some FAQs for the same blog post. ठीक है, एंटर पुश कर दो। अब सेम क्वेरी से रिलेटेड कई सारे ये फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस जो क्वेश्चंस यहाँ पे जनरेट करेगा। जो आपको क्वेश्चंस ठीक लगे वो आप इंक्लूड कर सकते हो। जैसे पहला एक क्वेश्चन आ रहा है, मैं सिंपली इसे यहाँ से पहले कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा क्या लिखा है। और गूगल ट्रांसलेट पे जाते हैं, स्पेनिश से इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। तो पहला है, why should you use a genuine iPhone charger instead of a generic one, ये क्वेश्चन है। आप कॉपी करो, गूगल पे जाना और गूगल पे आपको कई सारे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस वहां से उठा लेना और उन सेंटेंसेस को या उन आंसर्स को अपनी लैंग्वेज में आप रिप्लेस कर सकते हो या रीराइट कर सकते हो। ठीक है, आइडिया आपको समझ में आ गया है। तो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस मैनुअली हम किस तरह से इंसर्ट करेंगे अपने ब्लॉग में वो अब मैं आपको आगे बताऊंगा। हमारे प्लान के हिसाब से हमने तीन स्टेप्स तो कंप्लीट कर लिए हैं। निश सिलेक्शन हो गया, कीवर्ड रिसर्च हो गया, ब्लॉग राइटिंग हो गया। आई होप अभी तक आपको समझ में आया होगा। कोई भी ऐसी चीज़ है जो आपको समझ में नहीं आ रही है ना, कमेंट कर देना, मैं 24 घंटे में पर्सनली आपको रिप्लाई करूंगा आपके ही कमेंट पे। तो कमेंट जरूर कर देना और चैनल को प्लीज जरूर सब्सक्राइब कर लो। आगे बढ़ते हैं, अब ब्लॉग सेटअप की तरफ चलते हैं। हमने कंटेंट राइटिंग वाइटिंग सब कुछ कर लिया। अब इस पूरे कंटेंट को इंटरनेट पर लाइव कैसे करेंगे ताकि लोग उसे रीड करें या ट्रैफिक आ सके, उसके लिए हमें डोमेन और होस्टिंग की जरूरत पड़ेगी। अब दो तरीके हैं ब्लॉग को लाइव करने के। एक तरीका तो है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, दूसरा तरीका है कि आप थोड़े से पैसे इन्वेस्ट करो। फिर से वही बात आती है, फ्री है तो उसमें कुछ कमियां होंगी, पेड है तो आपको उसका फायदा अच्छा मिल सकता है और ज्यादा मिल सकता है, प्लस जल्दी मिल सकता है। फ्री वाला प्लेटफॉर्म है ब्लॉगर। आपने शायद सुना भी होगा ब्लॉग स्पॉट का नाम, उस पर लोग फ्री ऑफ कॉस्ट ब्लॉग बनाते हैं। बट ब्लॉगर में कई सारे लिमिटेशंस हैं। आप अपने ब्लॉग को अच्छी तरह से ऑप्टिमाइज नहीं कर सकते, उसका प्रॉपर डिजाइन नहीं कर सकते, प्लस हो सकता है उसको रैंक होने में काफी टाइम लग जाए। और एक इंपॉर्टेंट चीज और भी है, ब्लॉगर पे अगर आप ब्लॉग स्टार्ट करते हो तो आप उसके 100% ओनर नहीं होते हो। हो सकता है आपने 1000, 2000 या 100 या 200 पोस्ट लिखी है ब्लॉगर के ऊपर, ठीक। कोई भी ऐसी पॉलिसी है जिसके बारे में आपको नहीं मालूम है, गलती से आपने वॉयलेशन कर दिया है, तो उस केस में हो सकता है गूगल आपके ब्लॉगर पे आए, वो रीड करे, उसे लगे भाई कि हाँ आप पॉलिसी वॉयलेशन है, आपका ब्लॉग एकदम से डिलीट हो जाए या सीधा उसको अनलिस्ट कर दे, क्योंकि आप ओनर नहीं हो, गूगल के पास पूरा ऑथराइजेशन होता है। वहीं अगर आप वर्डप्रेस पे ब्लॉग शुरू करते हो, थोड़ा सा आप इन्वेस्टमेंट करते हो डोमेन और होस्टिंग में, तो आप 100% ओनर भी होते हो, आप अपने blog का प्रॉपर एसईओ भी कर सकते हो, blog का डिज़ाइन भी कर सकते हो। कल को कोई स्पॉन्सर्ड एड्स अगर आपको मिलते हैं तो आप अपनी मर्जी के हिसाब से कहीं पे भी स्पॉन्सर्ड एड्स लगा करके अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हो। तो भाई देखो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो उसका फ़ायदा तो आपको डेफिनेटली मिलेगा। वर्डप्रेस के ब्लॉग्स जल्दी रैंक भी होते हैं as compare to Blogger blogs, ठीक है। तो वर्डप्रेस पे ही आपको blog स्टार्ट करना है। अब वर्डप्रेस पे blog स्टार्ट करने के लिए सिर्फ दो चीज़ों में इन्वेस्टमेंट होता है, एक होता है डोमेन नेम, दूसरा होता है वेब होस्टिंग। बट आपको डोमेन में भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना होता है। डोमेन नेम आपके blog का नाम है जो आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलने वाला है आपकी वेब होस्टिंग में। अब वैसे तो मार्केट में कई सारी वेब होस्टिंग अवेलेबल है, मैं आपसे हमेशा कहूंगा जो वेब होस्टिंग आपको लेनी हो, जिस कंपनी से लेनी हो वहां से आप ले सकते हो। बट अगर आप मुझसे पूछोगे, मेरा रिकमेंडेशन लोगे, तो मेरा जवाब हमेशा एक ही होता है कि आप Hostinger से वेब होस्टिंग लो। प्राइस दूसरी कंपनी से कंपैरिजन में कम है, प्लस कई सारे आपको फ्रीबीज भी मिलेंगे, कई सारे प्रीमियम प्लगइन्स मैं आपको एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड करता हूं अगर आप Hostinger पे वेब होस्टिंग लेते हो मेरा एफिलिएट लिंक यूज करके। अब Hostinger से वेब होस्टिंग हम लेते कैसे हैं, इसके लिए सबसे पहले आपको यूआरएल टाइप करना है Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger, ठीक है। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा। इस लिंक को यूज करने के कई सारे फायदे हैं। पहला फायदा तो ये है कि आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। जी हाँ, मैं आपको एक स्पेशल कूपन कोड दूंगा जिसकी हेल्प से आप 10% एक्स्ट्रा सेव कर सकते हो। दूसरा बेनिफिट है कि मैं आपको एलिमेंटर प्रो प्लगइन जिसका एक्चुअल कॉस्ट 59 डॉलर्स है, एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड करूंगा। तीसरा बेनिफिट है कि आपको कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है तो हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है। जी हाँ, व्हाट्सएप नंबर आपको ऑटोमेटिकली मिलेगा जब आप होस्टिंग ले लेते हो, तो आप व्हाट्सएप पे अपनी क्वेरीज को रिजॉल्व करवा सकते हो। कई सारे सब्सक्राइबर्स हैं मेरे जो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, मेरी पूरी टीम है जो आपको रिप्लाई करती है। आपकी क्वेरीज को मैक्सिमम लेवल तक हम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करते हैं। ऐसा कोई भी नहीं करता यूट्यूब पे, बट मैंने इन्वेस्टमेंट किया है। मैं जानता हूं कि मेरे सब्सक्राइबर्स मुझ पर बिलीव करते हैं, भरोसा करते हैं और उनकी क्वेरीज रिजॉल्व होनी चाहिए। भाई आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो इसी उम्मीद में होना कि आपको सक्सेस मिलेगी, और डेफिनेटली अगर आप blog बनाओगे आपको दिक्कतें आएंगी, दिक्कतें आएंगी तो कौन रिजॉल्व करेगा? मेरी टीम रिजॉल्व करेगी। कई बार ऐसा भी होता है कि मेरी टीम से रिजॉल्व नहीं होता है तो मैं डायरेक्टली आपसे बात करूंगा। तो कमेंट ज़रूर करना और जो तरीके बता रहा हूं इस पूरे वीडियो में उसको फॉलो ज़रूर करना, ठीक है। तो अभी हम आ गए हैं Hostinger के ऑफिशियल पेज पे। Right now Hostinger web hosting का जो प्राइस है वो सिर्फ one forty nine rupees per month का है। अभी 22 दिसंबर हो रहा है, 1 जनवरी को Hostinger की सेल भी आने वाली है। हो सकता है आप इस वीडियो को 1 जनवरी को देख रहे हो, थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को देख रहे हो, कभी भी देख रहे हो तो चेक कर लेना, मे बी आपके एंड पे न्यू ईयर का ऑफर भी दिखाई देगा जिसमें काफी डिस्काउंट भी आपको मिलेगा वेब होस्टिंग कॉस्ट पे। अभी तो 149 है, मे बी और कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हालांकि बेसिक प्लान है। अब होस्टिंग लेने के लिए आपको पहले तो वर्डप्रेस वाले मेन्यू पे जाना होता है या सिंपली आप होस्टिंग वाले मेन्यू पे जाके वेब होस्टिंग पे भी क्लिक कर सकते हो। मैं वर्डप्रेस पे जाऊंगा, देन स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहां पर आप देखो जो प्राइस दिख रहा है ना, प्रीमियम प्लान है one forty nine rupees per month का और बिजनेस प्लान है two sixty nine rupees।
रुपीज पर मंथ का। नॉर्मल डेज में यही प्राइस चलता है, बट न्यू ईयर सेल पे आई थिंक यहाँ पे बीस बीस रुपए का और एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता है। वो आप देख लेना, जब आप इस वीडियो को देख रहे हो चेक कर लेना, अगर आपको हो सकता है डिस्काउंट मिल रहा होगा तो ले लेना, वरना ये भी प्राइस कम है यार, कोई ज़्यादा प्राइस नहीं है। डेढ़ सौ रुपये होता ही कितना है। अगर आपको एक अच्छा सोर्स ऑफ इनकम मिल जाता है तो आई डोंट थिंक सो कि ये बहुत बड़ा अमाउंट है। अब दोनों प्लान का कंपैरिजन करते हैं। क्लाउड स्टार्टअप थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, इसको बाद में समझेंगे। बिजनेस और प्रीमियम प्लान में क्या डिफरेंस है? सबसे पहला डिफरेंस तो प्राइसिंग है भाई, इसकी कम है, इसकी ज्यादा है। ऐसा क्यों है? दोनों ही प्लान में आप 100 ब्लॉग्स या 100 डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स बना सकते हो। मैं ब्लॉग पोस्ट की बात नहीं कर रहा हूं, ब्लॉग पोस्ट तो एक आर्टिकल होता है। आप यहां पे 100 अलग अलग डोमेन पे ब्लॉग्स बना सकते हो एक ही वेब होस्टिंग प्लान में। ऐसा कोई भी अदर होस्टिंग कंपनी नहीं करती है। तो सबसे बड़ा बेनिफिट Hostinger के साथ में यही है, एक होस्टिंग खरीदो उस पर मल्टीपल ब्लॉग्स या मल्टीपल वेबसाइट्स बना सकते हो। दोनों ही प्लान में आप 100 वेबसाइट्स तक बना सकते हो। सेकंड थिंग, प्रीमियम प्लान में आपको स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस मिलती है। जो आपके ब्लॉग की स्पीड रहेगी ना वो ठीक ठाक रहेगी, बहुत सुपर फास्ट भी नहीं होगी, लो भी नहीं होगी। वहीं अगर हम बात करें बिजनेस प्लान की तो 5 गुना एक्स्ट्रा सुपर फास्ट स्पीड आपके ब्लॉग को मिलती है, मतलब आपका ब्लॉग सुपर फास्ट लोड होगा। गूगल भी इसी चीज को प्रेफर करता है, फास्ट लोडिंग ब्लॉग है तो जल्दी रैंक करेगा। थर्ड है, यहां पे आपको 100 जीबी का स्टोरेज मिलेगा, टोटल 100 जीबी तक का डेटा अपलोड कर सकते हो। वहीं बिजनेस प्लान में आपको 200 जीबी तक का एनवीएमई स्टोरेज मिलता है। फिर से ये थोड़ा सुपर फास्ट है और थोड़ा सिक्योर भी है। देन आफ्टर प्रीमियम में आपको वीकली बैकअप मिलता है, वही बिजनेस में आपको डेली बैकअप्स मिल जाता है। रोज बैकअप बनता है आपके ब्लॉग का ऑटोमेटिक। कभी कोई दिक्कत आ गई है आप Hostinger को एक मैसेज डालो, वो प्रीवियस डे का बैकअप तुरंत आपके ब्लॉग पर रिस्टोर कर देंगे। तो ये काफी अच्छा फीचर है। दोनों ही प्लान में आपको फ्री बिजनेस ईमेल्स मिलते हैं। हर एक डोमेन के लिए 100-100 बिजनेस ईमेल मिलते हैं हर एक डोमेन के लिए। तो ऐसा कोई भी अदर कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है, बट Hostinger में ये आपको मिल जाता है। देन फ्री एसएसएल मिलता है दोनों ही प्लान में। फ्री एसएसएल ये क्या चीज है? एसएसएल का मतलब secure socket layer. At the very top domain से पहले एक लॉक सिंबल आपको दिख रहा होगा, ताले जैसा सिंबल है। अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो क्या लिख के आता है? कनेक्शन सिक्योर। तो ये फीचर आपके ब्लॉग पे भी लग जाता है और गूगल भी इस चीज़ को मैंडेटरी कर चुका है कि अगर आपके ब्लॉग पे ये H T T P S protocol नहीं है, ये एच टी टी पी एस नहीं है, ये कनेक्शन सिक्योर वाला मैसेज नहीं आ रहा है, तो आपका ब्लॉग रैंक नहीं होगा, उसको सर्च रिजल्ट से हटा दिया जाएगा। Hostinger में ये फीचर भी आपको एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड होता है, वो भी हर एक डोमेन के लिए, हर डोमेन के लिए फ्री मिलेगा आपको। देन आफ्टर अनलिमिटेड बैंडविड्थ तो चलो अलग चीज़ है। दोनों ही प्लान में तकरीबन आठ सौ रुपये पर ईयर वाला डोमेन नेम एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा। कोई होस्टिंग कंपनी नहीं देती है, बट यहाँ पे आपको फ्री डोमेन नेम मिलता है एक साल के लिए, एक डोमेन एक साल के लिए मिलेगा आपको। देन प्रीमियम प्लान में आपको सीडीएन नहीं मिलेगा। सीडीएन क्या है? कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। आपके कंटेंट को सुपर फास्ट डिलीवर करता है आपके यूजर को, आपके रीडर को। प्रीमियम में ये नहीं मिलेगा, बट बिजनेस प्लान में आपको सीडीएन मिल जाता है। बाकी कई सारे और भी यहाँ पे enhanced you know DDoS protection वगैरह वाले फीचर्स हैं, यहाँ पे स्टैंडर्ड मिलता है, फायरवॉल वगैरह मिल जाता है और हुइज प्राइवेसी प्रोटेक्शन दोनों ही प्लान में आपको मिल जाता है। अब अगर आप मुझसे पूछोगे कौन सा प्लान लेना चाहिए एक नए ब्लॉगर को, मैं रेकमेंड करूंगा बिजनेस प्लान के साथ जाइए। एक बार ले लोगे आप, उसके बाद आप हेडेक फ्री हो जाओगे, फिर सिर्फ आपको कंटेंट राइटिंग पे ही ध्यान देना है। अगर बजट है तो बिजनेस प्लान ले लेना, बजट नहीं है तो आप प्रीमियम प्लान ले लेना, ठीक है। दोनों ही ऑप्शन आपके पास है, दोनों ही होस्टिंग प्लान बढ़िया भी हैं। हम यहाँ पे बिजनेस प्लान को ऐड टू कार्ट करेंगे। Now we are on the billing page. अब यहाँ पे हमें समझना पड़ेगा कि ये ड्यूरेशन वगैरह क्या होता है। सबसे पहला दिया हुआ चूज अ पीरियड। आप जो होस्टिंग लेने वाले हो उसका सब्सक्रिप्शन पीरियड क्या होगा। क्या आप एक महीने के लिए होस्टिंग लेने वाले हो? अगर एक महीने के लिए लेते हो तो कॉस्ट पड़ेगी छः सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ। एक महीने बाद फिर से इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो ये प्लान तो मैं आपको कभी भी रेकमेंड नहीं करूंगा, बहुत एक्सपेंसिव है। बारह महीने की अगर आप होस्टिंग लेते हो, मतलब एक साल की होस्टिंग एक साथ लेते हो, तो मंथली कॉस्ट सिर्फ थ्री एटी नाइन रुपीज के आसपास ही पड़ती है। वहीं दो साल की होस्टिंग लेने पर सिर्फ टू नाइनटी नाइन रुपीज है और फोर इयर्स की वेब होस्टिंग लेने पे सिर्फ two sixty nine rupees per month की कॉस्ट यहाँ पे आ रही है। हो सकता है न्यू ईयर ऑफर में आपको और डिस्काउंट मिलेगा, बट नॉर्मल डेज में भी two sixty nine rupees per month की मंथली कॉस्ट पड़ती है अगर आप चार साल की होस्टिंग लेते हो, जो कि कोई ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता। इवन मैंने खुद भी पर्सनल अपने लिए लिया हुआ है, अभी आपको दिखाऊंगा। मैं हमेशा अच्छी होस्टिंग में ही इन्वेस्टमेंट करता हूँ। मुझे मालूम है मेरी सक्सेस के पीछे एक वेब होस्टिंग का बहुत बड़ा रोल होता है। अगर मेरी वेबसाइट ही लाइव नहीं रहेगी, मेरा ब्लॉग ही लाइव नहीं रहेगा, तो भाई ट्रैफिक कहाँ से आएगा, एफिलिएट सेल्स कहाँ से आएंगे, मोनेटाइजेशन कैसे होगा। तो होस्टिंग का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप चाहो तो 48 मंथ्स की होस्टिंग एक साथ ले सकते हो। इसको लेने का बेनिफिट ये है, हो सकता है नेक्स्ट ईयर होस्टिंग का प्राइस बढ़ जाए, डबल हो जाए, ट्रिपल हो जाए या चार गुना दस गुना बढ़ जाए, तो आपकी पॉकेट पे कोई भी इफेक्ट नहीं होने वाला है। आपने चार साल का अमाउंट दे रखा है, आप चार साल के बाद ही रिन्यू करोगे। So it's completely up to you. अपना बजट देख लेना, अगर चार साल के पैसे हैं तो इकट्ठा चार साल की होस्टिंग लेना, नहीं है तो आप बारह महीने की भी ले सकते हो या आप दो साल की होस्टिंग भी ले सकते हो। It's completely up to you, मैं कभी भी बाउंड नहीं करूंगा आपको, ठीक है। देन आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। एक ईमेल एड्रेस यहाँ पे टाइप कर देना, एक सिक्योर पासवर्ड बना लेना। मेक श्योर ईमेल को डबल चेक कर लेना, कोई गलती मत करना। एक बार ईमेल एड्रेस रजिस्टर हो जाएगा, फिर बाद में वो चेंज नहीं हो पाता है। ये चेंज हो भी जाता है बट बहुत दिक्कत होती है। या आप जीमेल या फेसबुक के जरिए भी सोशल साइन अप कर सकते हो। एट लास्ट थर्ड स्टेप है पेमेंट्स वाला। ऑर्डर रिव्यू करना है। बिजनेस वेब होस्टिंग है, 48 मंथ्स यानी चार साल की वेब होस्टिंग है। प्राइस कितना है, बारह हजार नौ सौ बारह रुपए चार साल की वेब होस्टिंग का। मुझे लगता है एक साल की कॉस्ट सिर्फ तीन हजार रुपए के आसपास ही आ रही है, तीन हजार कुछ रुपए होंगे, बट टैक्स वगैरह मिला के कितना अमाउंट हो रहा है, पंद्रह हजार दो सौ छत्तीस रुपए। अब एक कूपन कोड अप्लाई करो जिससे आपको दस परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा।
SADDAM7, ठीक है, देन अप्लाई कर दो। तो ये आप देखो प्राइस कितना हो गया, तेरह हज़ार सात सौ बारह रुपये और चौवन पैसे, यानी इंडियन रुपीस है बेसिकली ये, ठीक है। तो अभी राइट नाउ आपने दस परसेंट की सेविंग कर ली है। यहाँ पे जितने भी पेमेंट मेथड्स अवेलेबल हैं, किसी भी पेमेंट मेथड से आप पेमेंट कर दोगे आपको होस्टिंग मिल जाएगी। अब बात आती है कि प्रीमियम एलिमेंटर प्रो प्लगइन आपको कैसे मिलेगा, जिसकी वैल्यू फिफ्टी नाइन डॉलर्स है। आपने मेरा एफिलिएट लिंक यूज़ किया होगा Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger. अगर आपने इस लिंक को यूज़ करके Hostinger से वेब होस्टिंग खरीदी है तो Hostinger की तरफ से कंफर्मेशन ईमेल आपको आता है कि हाँ भाई आपने होस्टिंग खरीद ली है, ये वाला प्लान लिया है, इतना अमाउंट पे किया है। उस ईमेल का फोटो खींच लेना या स्नैपशॉट ले लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म दिया हुआ है, उस फॉर्म को आपको फिलअप करना है और उस फॉर्म में आपको Hostinger का स्नैपशॉट अपलोड कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे मेरी टीम वेरीफाई कर लेगी कि हाँ भी आपने Hostinger से वेब होस्टिंग परचेज किया है और इमीडिएटली हम एलिमेंटर प्रो का डाउनलोड लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो यही तरीका है Elementor pro free of cost लेने का। अब पेमेंट हो गया, हमने होस्टिंग ले ली है। अब बारी आती है हमें free of cost domain name कैसे मिलेगा। हमारे प्लान के साथ में फ्री वाला डोमेन नेम भी इंक्लूडेड था, तो उसके लिए आपको सिंपली ओपन करना है Hostinger डॉट इन और आप एंटर पुश करो। नाउ टॉप राइट कॉर्नर पे आपको लॉगिन का बटन मिलेगा, सिंपली इस पे क्लिक करना और अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेना। सो, ये है मेरा Hostinger का डैशबोर्ड। अब मैंने अपना फ्री वाला डोमेन नेम पहले ही रिडीम कर लिया है, जो कि है how to search dot in. ये मेरा बिजनेस वेब होस्टिंग है, मैंने भी चार साल की वेब होस्टिंग ले रखी है, तो दो हज़ार सत्ताईस में ये एक्सपायर होगी। अभी दो हज़ार तेईस का दिसंबर चल रहा है जिस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो ऑलमोस्ट चार साल हैं। तो भाई अच्छी होस्टिंग में इन्वेस्टमेंट बेहद ज़रूरी है। अब आपके एंड पे यहाँ पे कहीं एक ऐसा ऑप्शन आ रहा होगा क्लेम माई फ्री डोमेन या गेट योर फ्री डोमेन। अगर ऐसा कोई बटन यहाँ पे दिखाई देगा तो उस पर क्लिक कर देना। नहीं दिखता है तो आप सिंपली डोमेन्स वाले मेन्यू पे जाओगे एट द वेरी टॉप और गेट अ न्यू डोमेन पे आप क्लिक कर देना। नाउ आपको ऐसा सर्च बॉक्स दिखाई देगा। जो भी डोमेन नेम आपको पसंद आ रहा है, आपको लग रहा है कि मुझे ये वाला डोमेन नेम अपने ब्लॉग के लिए लेना है, उस डोमेन को आप यहाँ पे सर्च करोगे। लेट से मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ Saddam Kasim double nine dot com. मान लीजिए ये वाला डोमेन नेम मुझे पसंद आ रहा है तो मैंने यहाँ इसको टाइप किया और हम सर्च पे क्लिक करते हैं। अब अगर ये डोमेन नेम किसी और ने नहीं ले रखा होगा तो मुझे मिलेगा, किसी और ने ले रखा होगा तो फिर मुझे दूसरा डोमेन नेम सर्च करना होगा। सो एट द मोमेंट यहाँ पे लिख के आ रहा है we found a great domain for you. ये वाला डोमेन नेम अवेलेबल है। मेरे एंड पे प्राइसिंग दिखा रहा है चार सौ निन्यानवे रुपये फॉर फर्स्ट ईयर। आपके एंड पे दिखाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पे आएगा ऐसा कुछ option get this domain for free, या ऐसा कोई भी ऑप्शन आपको दिखाई देगा। मैं अपना फ्री वाला डोमेन पहले ही रिडीम कर चुका हूं, इसलिए मुझे खरीदने का ऑप्शन दिखा रहा है, बट आपके एंड पे नहीं दिखाएगा। बटन पे बस आप क्लिक कर देना, आपका डोमेन नेम आपकी होस्टिंग से कनेक्ट हो जाएगा। तो हमारे प्लान के हिसाब से हमने वेब होस्टिंग और डोमेन नेम तो सेटअप कर लिया है, होस्टिंग खरीद लिया है, डोमेन हमें मिल गया है। अब हमें वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है। वर्डप्रेस है क्या चीज? वर्डप्रेस एक सीएमएस है, कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम, जिसकी हेल्प से आप अपने ब्लॉग का कंटेंट मैनेज करते हो या आप अपनी वेबसाइट के कंटेंट को मैनेज करते हो। तो वर्डप्रेस एक free of cost open source software है जिसे आप यूज कर सकते हो। वर्डप्रेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक।
तो हमें जाना होगा Hostinger में। अब अपने डोमेन नेम पर वर्डप्रेस को कैसे इंस्टॉल करते हैं, पहले आपको वेबसाइट्स वाले मेन्यू पे जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड और माइग्रेट अ वेबसाइट, इस पर आप क्लिक करोगे। देन आपके सामने कुछ स्टेप्स आएंगे। What is your website type, किस तरह की वेबसाइट बनाने वाले हो, क्या वो एक ऑनलाइन स्टोर होगा या वो एक ब्लॉग होगा। तो ऑफकोर्स हम ब्लॉग बनाने वाले हैं, ब्लॉग को चूज करेंगे। देन क्रिएट और माइग्रेट अ वेबसाइट, नई वेबसाइट बनानी है, ब्लॉग में एक तरह की वेबसाइट ही होती है, ठीक है, तो यहाँ पे वेबसाइट वर्ड यूज करेगा। नई वेबसाइट बनाना चाह रहे हो या बनी बनाई वेबसाइट को Hostinger पे शिफ्ट करना है, जिसे हम माइग्रेट कहते हैं। हमें तो नया ब्लॉग बनाना है, तो यहाँ पे हम चूज करेंगे क्रिएट अ न्यू वेबसाइट। अब जो आप ब्लॉग बनाने वाले हो भाई, उसका दो पैनल होता है। एक फ्रंट एंड होता है जहां पे यूजर आकर के आपके ब्लॉग पोस्ट को रीड करेगा, बट वो कोई चेंजेस नहीं कर सकता, उसे हम फ्रंट एंड कहते हैं, जो यूजर को दिखाई देता है वेब पेज। दूसरा होता है back end panel. Back end panel यानी एडमिन पैनल, जहां पे आप लॉग इन करोगे, अपने ब्लॉग पे चेंजेस कर सकते हो, आर्टिकल्स को लिख सकते हो और कुछ भी आप अपने ब्लॉग में कर सकते हो, क्योंकि आप मालिक हो, ओनर हो अपने ब्लॉग के। तो अपने ब्लॉग का बैकएंड एक्सेस करने के लिए आपको लॉगिन डिटेल्स की जरूरत पड़ेगी। वो लॉगिन डिटेल हम यहां पे क्रिएट करते हैं। तो एक ईमेल एड्रेस टाइप कर देना, एक पासवर्ड हम यहां पे क्रिएट कर लेते हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। देन आफ्टर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब आगे जितने भी ऑप्शंस आने वाले हैं सबको आप स्किप करते चलोगे, स्किप स्किप एंड यहां पर नेम योर वेबसाइट, ये ऑप्शन वेरी इंपॉर्टेंट है। यहां पे आपको चूज करना है उस डोमेन नेम को जिस पर आप वर्डप्रेस इंस्टॉल करना चाहते हो और ब्लॉग सेटअप करना चाहते हो। तो इस ड्रॉप डाउन में से मैं अपना डोमेन नेम चूज करूंगा how to search dot in. आपका जो भी डोमेन नेम है ना वो यहां पे दिख रहा होगा, ठीक है, उसे चूज करना, सेलेक्ट पे क्लिक कर देना। कुछ ही सेकेंड्स में वर्डप्रेस सॉफ्टवेयर आपके डोमेन नेम पर इंस्टॉल हो जाएगा। प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। ओके, सो कुछ ही सेकेंड्स में वर्डप्रेस सॉफ्टवेयर हमारे डोमेन पे इंस्टॉल हो जाएगा। मीनवाइल इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिए। Here we go. So now you can see, well done, you are ready. WordPress software हमारे डोमेन नेम पर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अगला स्टेप है कि हमें अपने डोमेन पर एसएसएल यानी कि ये पैडलॉक सिंबल भी इंस्टॉल करना है। एच टी टी पी एस लिख के आना चाहिए ताकि हमारा ब्लॉग सिक्योर हो जाएगा। तो आपको सिंपली कंट्रोल पैनल में जाना होगा, मैनेज साइट पे एक नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। लेफ्ट सर्च बॉक्स में यहाँ पे हालांकि मेरा दूसरा डोमेन दिखा रहा है, मैं पहले सर्च करूंगा अपना मेन डोमेन। देन यहाँ पे हम सर्च करेंगे एस एस एल, तो ये ऑप्शन आ गया, इस पर आप क्लिक करोगे एंड यहाँ पे कंफर्मेशन मैसेज आ गया, S S L is installed for how to search dot in. जब वर्डप्रेस आप अपने डोमेन नेम पे इंस्टॉल करते हो ना, तो Hostinger ऑटोमेटिकली आपके डोमेन पे एसएसएल इंस्टॉल करना शुरू कर देता है। तो हम इस पेज पे आके बस कंफर्म करते हैं कि हमारे डोमेन नेम पर एसएसएल एक्टिव है या नहीं। मेरे एंड पे एक्टिव है। अगर आपके एंड पे फेल्ड दिखाता है या आपके एंड पे ऐसा कुछ दिखा रहा है कि भाई इंस्टॉल नहीं हुआ है, आप सिंपली इन डॉट्स पे क्लिक करना और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा री इंस्टॉल एसएसएल, उस पर क्लिक कर दोगे तो ऑटोमेटिकली एसएसएल आपके डोमेन पर कुछ ही सेकंड्स में इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये दो चीजें कंफर्म करना बेहद जरूरी है, एक तो वर्डप्रेस इंस्टॉल हुआ है या नहीं, और दूसरी चीज एसएसएल आपके डोमेन पे इंस्टॉल हुआ है या नहीं।
दोनों चीजें हो चुकी हैं। अब न्यू ब्राउजर टैब में मैं ओपन करूंगा अपना domain name how to search dot in. तो यहां पर देखो एक डिफॉल्ट वेबसाइट बन करके आ गई है ना, ये मेरा डोमेन नेम है, यहाँ पे एक डिफॉल्ट वेबसाइट आ रही है। बेसिकली ये एक 2024 नाम की थीम है, ये 2024 नाम की एक वर्डप्रेस थीम है जो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाती है जब भी हम किसी डोमेन पे वर्डप्रेस को इंस्टॉल करते हैं। अगर 2025 जब ईयर आएगा तो 2025 नाम की थीम इंस्टॉल हो जाएगी। तो हर साल वर्डप्रेस वाले ना वर्डप्रेस की जो टीम है नई नई थीम लॉन्च करती है ईयर के नाम से। अभी 2024 है, नेक्स्ट ईयर 2025 नाम की थीम आ जाएगी। तो 2024 नाम की थीम कुछ इस तरह की दिखाई देती है। I know ये थोड़ा सा बोरिंग सा जरूर है, बट इसको अमेजिंग अभी हम बनाएंगे। अब हम इस थीम को चेंज करेंगे तो आपको करना क्या होगा, ये जो एरिया है ना इसे कहते हैं फ्रंट एंड, जो कोई भी यूजर देख सकता है जैसे ही वो अपना डोमेन नेम ओपन करेगा। बैक एंड एक्सेस करने के लिए आपको डोमेन नेम के आगे लगाना होता है फॉरवर्ड स्लैश, फिर टाइप करोगे डब्ल्यू पी माइनस एडमिन, ठीक है। जैसे आप इसको टाइप करोगे एंड एंटर पुश करोगे तो ये आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा। कौन सा यूजर नेम और पासवर्ड? सेम जो आपने वर्डप्रेस के इंस्टॉलेशन टाइम पे क्रिएट किया था। आप सिंपली लॉगिन पे क्लिक करो and here we go, welcome to WordPress. तो ये वर्डप्रेस का डैशबोर्ड भी कहलाता है, इसे हम एडमिन पैनल भी कह सकते हैं, इसे हम बैकएंड पैनल भी कह सकते हैं। नाउ लेफ्ट हैंड साइड देखो, यहाँ पे पोस्ट का ऑप्शन है, यहीं से आप पोस्ट वगैरह राइट करते हो। अपीयरेंस में आपको मिलेगा थीम्स वाला ऑप्शन, यहाँ से आप थीम चेंज कर सकते हो। प्लगइन्स में आप नए नए प्लगइन्स को इंस्टॉल कर सकते हो। प्लगइन्स छोटे छोटे सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपके ब्लॉग में फीचर्स या फंक्शनैलिटीज को ऐड करते हैं। जैसे अगर आपको लाइव चैट फीचर लगाना है तो आपको लाइव चैट वाला प्लगइन इंस्टॉल करना होगा। अगर आपको व्हाट्सएप ऐड करना है अपने ब्लॉग में तो व्हाट्सएप वाला प्लगइन आप इंस्टॉल करोगे, ठीक है। तो प्लगइन्स छोटे छोटे सॉफ्टवेयर होते हैं जो स्पेसिफिक टास्क को ही परफॉर्म करते हैं। सो, अब हम एक नई थीम इंस्टॉल करने वाले हैं जो 100% फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। आपको सिंपली अपीयरेंस में माउस ओवर करना है and then you have to go on themes. Right now आप देखो यहाँ पे कौन सी थीम एक्टिव है, 2024 नाम की थीम एक्टिव है। लास्ट ईयर 2023 नाम की थीम रिलीज की गई थी, उससे पहले 2022 and so on. Next year 2025 आ जाएगी। अब नई थीम इंस्टॉल और एक्टिवेट करने के लिए आपको पहले ऐड न्यू थीम पे क्लिक करना होगा एट द वेरी टॉप, और यहां पर आप चाहो तो सर्च भी कर सकते हो या फिर ये वाली थीम आपको सीधी यहां पे दिखाई देगी, एस्ट्रा थीम। आप सिंपली इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करो। 100% फ्री ऑफ कॉस्ट थीम है, इजी टू कस्टमाइज है, प्लस काफी लाइट वेट थीम है, सुपर फास्ट लोड भी होती है, तो इसलिए हम एस्ट्रा हमेशा यूज करते हैं। ओके, अब कोई भी थीम आप इंस्टॉल करते हो उसके बाद आपको उस थीम को एक्टिवेट भी करना होता है, तभी उसका इफेक्ट आपके फ्रंट एंड पे दिखाई देगा। तो हमने यहां पर एस्ट्रा थीम को एक्टिवेट कर लिया है। ओके, सो ये एक्टिवेट हो चुकी है, एक्टिव थीम है एस्ट्रा, ठीक है। इस पेज को हम बंद कर देते हैं, आई मीन इस सेक्शन को, और न्यू टैब में हम अपने डोमेन नेम को ओपन करके देखते हैं, how to search dot in.
सो, अभी यहाँ पे कैश मेमोरी की वजह से पुराना रिजल्ट दिख रहा है। नाउ ये आप देखो तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो अब हमारा अगला टास्क है कि हमें अपना आर्टिकल पब्लिश करना है अपने इस ब्लॉग पे। अभी डिजाइनिंग पे मत जाओ, हम एलिमेंटर जब इंस्टॉल करेंगे ना तो उस केस में थोड़ा बहुत हम डिजाइनिंग जरूर सीख लेंगे। अब पोस्ट पब्लिश करना है वो कैसे करते हैं। पोस्ट राइट करने के लिए पहले आपको जाना होगा पोस्ट में, और यहां पर देखो मिलेगा कैटेगरीज, इस पर आप क्लिक करो, ठीक है। पहले एक ब्लॉग की कैटेगरी बना लो आप। कैटेगरी मतलब यूं कह सकते हो कि बड़े से ब्लॉग को हम डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। तो यहां पर कैटेगरीज बेसिकली रिप्रेजेंट करेगी कि आप किस टाइप के आर्टिकल को किस पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर असाइन करना चाहते हो। जैसे आप आईफोन चार्जर के बारे में लिख रहे हो, अब यहाँ पे हालांकि माइक्रोनेशिया तो कैटेगरी की उतनी जरूरत भी नहीं पड़ती है, बट आप चाहो तो बना भी सकते हो। जैसे कि हम ले सकते हैं चार्जर्स, है ना, ये कैटेगरी नाम यहाँ पे डाल दो, ऐड न्यू कैटेगरी पे आप क्लिक कर दो। अब हो सकता है फ्यूचर में आप आईफोन की जो केबल्स होती हैं, लाइटनिंग केबल है, सी टाइप केबल है, उस पर भी आर्टिकल लिखो, तो आप एक यहाँ पे कैटेगरी और बना सकते हो केबल्स की, C A B L E S cables, जिसमें आप सिर्फ केबल्स के आर्टिकल को ही लिस्ट आउट करोगे, है ना। तो हमने दो कैटेगरीज यहां पे बनाई है। अब एक नया पोस्ट लिखने के लिए आपको simply add a new post पे क्लिक करना होता है। ऐड न्यू विथ एआई का ऑप्शन भी आता है, जिससे आप एआई की हेल्प से आर्टिकल लिखवा सकते हो। बट आजकल ना थोड़ा बहुत दिक्कत चल रही है एआई के कॉन्टेंट में। कई लोग ये कहते हैं कि एआई कॉन्टेंट रैंक नहीं करता एंड सो ऑन। तो वेल, मैं तो इस चीज़ में देखिए बिलीव नहीं करता। मैंने कई सारे आर्टिकल चैट जीपीटी से लिखवा करके थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस करके उसे रैंक भी करवाया है, बट सबका अपना अपना you know prospective है सोचने का, और मैं नहीं चाहता कि आपके अंदर भी कोई कंफ्यूजन वगैरह क्रिएट हो। तो हमने ऑलमोस्ट जो आर्टिकल है वो मैनुअली ही राइट किया है। तो मैनुअल आर्टिकल पब्लिश करने के लिए आपको ये वाला ऑप्शन चूज करना होता है, add a new post. Now ये जो इंटरफेस है ये बेसिकली गटनबर्ग पेज बिल्डर की तरफ से हमें मिलता है। अब ये गटनबर्ग पेज बिल्डर असल में होता क्या है? पेज बिल्डर एक प्लगइन होता है जो आपको थोड़ा फीचर प्रोवाइड करता है। यहां पर आप देखोगे ना तो यहां पे एक टाइटल आप ऐड कर सकते हो। टाइटल क्या होगा, जैसे कि हमारा जो आईफोन वाला यू नो कीवर्ड था, कहाँ गया, ये वाला कीवर्ड है। इसको एक काम करते हैं, यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। यही हमारा मेन कीवर्ड है, तो इसे हम यहाँ पे ऐसे पुट कर सकते हैं। सी कैपिटल कर दो, है ना, जो कैपिटल स्मॉल करना हो कर देना अपने हिसाब से। जैसे कारगा डॉट डी आईफोन ओरिजिनल, ठीक है, मतलब आईफोन ओरिजिनल चार्जर वगैरह इसका मतलब निकलता है। तो ये तो टाइटल हो गया पोस्ट का। अब यहाँ पर आप देखो type to choose a blog कह रहा है। यहाँ पे कई सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं। हेडिंग लिखने के लिए आप हेडिंग यूज कर सकते हो, पैराग्राफ लिखने के लिए ये यूज कर सकते हो, इमेज इंसर्ट करनी है तो ये यूज कर सकते हो। कई सारे आपको यहाँ पे ये एलिमेंट्स मिलते हैं, इसे हम विजेट्स भी कहते हैं। तो ये गटनबर्ग पेज बिल्डर की तरफ से ही आपको ये सारे ऑप्शन मिलते हैं। बट गटनबर्ग से भी और अच्छा पेज बिल्डर है एलिमेंटर और एलिमेंटर प्रो, ठीक है। तो हम यहाँ पे एलिमेंटर प्रो यूज करेंगे, लेकिन एक टाइम पे एक ही यूज कर सकते हैं। या तो आप गटनबर्ग यूज कर सकते हो या एलिमेंटर यूज कर सकते हो, दोनों एक साथ यूज करोगे ना दिक्कत हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे, गटनबर्ग पेज बिल्डर को डिसेबल कर देते हैं, इसे हटा ही देते हैं। तो पहले काम करो, हमने ये पोस्ट लिखा है ना, टॉप पे देखो यहाँ पब्लिश का ऑप्शन आ रहा है, इसको पब्लिश कर देते हैं। और वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाने के लिए आपको वर्डप्रेस के लोगो पे क्लिक करना होता है। नाउ हमें जाना होगा प्लगइन्स में और इंस्टॉल्ड प्लगइन्स पे आप जाओगे। पहले तो हम देखते हैं कौन कौन से प्लगइन्स पहले से ही इंस्टॉल्ड हैं, जब हमने वर्डप्रेस इंस्टॉल किया था। तो यहाँ पे Hostinger प्लगइन हमें मिल जाता है जो पहले से इंस्टॉल्ड है। Hostinger एआई असिस्टेंट भी मिलता है। फिलहाल इन दोनों प्लगइन्स की अभी हमें जरूरत नहीं है, आप इसे डीएक्टिवेट भी कर सकते हो और Hostinger वाले इस प्लगइन को भी डीएक्टिवेट करो। दोनों को एक एक करके हम डिलीट भी कर देंगे। हम सिर्फ उन प्लगइन्स को अपनी वेबसाइट में, अपने ब्लॉग में रखेंगे जिनकी हमें जरूरत है। ज्यादा प्लगइन्स यूज करने से आपके ब्लॉग की स्पीड स्लो हो जाती है। ठीक, अब नया प्लगइन अगर आपको ऐड करना है तो आप सिंपली इस बटन पे क्लिक करोगे। तो पहले तो हमें गटनबर्ग पेज बिल्डर को डिसेबल करना है, तो सर्च प्लगइन में जाएंगे और यहां पे टाइप करेंगे disable, G U T E N B E R G, disable Gutenberg. तो the very first plugin is disable Gutenberg. इस प्लगइन को आप सिंपली इंस्टॉल करके बस एक्टिवेट कर दोगे तो ये गटनबर्ग पेज बिल्डर को डिसेबल कर देगा, यानी हमारी वेबसाइट से, हमारे ब्लॉग से कंप्लीटली हटा देगा। ओके, इसे भी हमने एक्टिवेट कर दिया। अब अगला प्लगइन हम यूज करेंगे एलिमेंटर। अब देखो एलिमेंटर प्रो मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड किया है, जो आपके कंप्यूटर पे या लैपटॉप पे जिप फॉर्मेट में डाउनलोड हो गया होगा। एलिमेंटर प्रो प्लगइन तभी काम करेगा जब आपके पास एलिमेंटर का फ्री प्लगइन ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है और एक्टिव है। तो फ्री प्लगइन तो हमें यहीं पे मिल जाएगा और प्रीमियम प्लगइन मैंने आपको जो प्रोवाइड किया है उसे आप अपने कंप्यूटर से वर्डप्रेस में अपलोड करोगे। तो पहले हमें फ्री प्लगइन यहाँ पे सर्च करना है, E L E M E N T O R Elementor, जो कि 100% फ्री वर्जन है एलिमेंटर का। ये रहा Elementor website builder, simply install करके इस प्लगइन को आप एक्टिवेट करोगे। ओके, ये हमने इस प्लगइन को एक्टिवेट कर लिया। अब एलिमेंटर का प्रीमियम वर्जन कैसे अपलोड किया जाए, पहले आपको ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा upload plugin, let's click on it. Browse पे जाओ, जहां भी आपने प्लगइन को डाउनलोड कर रखा है उसे आप अपलोड करोगे। तो ये रहा एलिमेंटर प्रो। आपके एंड पे भी कुछ इसी तरह की फाइल दिखाई देगी, सिंपली आप ओपन कर लेना या अपलोड करके इंस्टॉल और एक्टिवेट कर दोगे, दैट्स इट। तो ये जो है वो एलिमेंटर प्रो है और जो हमने वर्डप्रेस में डायरेक्टली सर्च किया था यहाँ पे जाके वो एलिमेंटर का फ्री वर्जन था। ओके, इस प्लगइन को भी हमने एक्टिवेट कर लिया, दैट्स इट। तो यहाँ पे टोटल चार प्लगइन हमारे पास हैं। ये लाइट स्पीड कैश, ये क्या प्लगइन है? एक्चुअल में ये आपके ब्राउजर की कैश मेमोरी क्लियर करने के काम आता है, लाइट स्पीड कैश। ठीक है, तो हमने एलिमेंटर, एलिमेंटर प्रो दोनों को एक्टिवेट किया है। वापस चलते हैं पोस्ट पे, ऑल पोस्ट पे क्लिक करते हैं। तो हमने अपने पोस्ट का टाइटल तो यहाँ पे डाल दिया था। एक पोस्ट और है हेलो वर्ल्ड नाम की। जब आप वर्डप्रेस फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करते हो तो ये पोस्ट ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाती है। आप चाहो तो बिन पे क्लिक करके इस पोस्ट को डिलीट कर सकते हो। नाउ ये वाली पोस्ट हमें एडिट करनी है। अभी हमने सिर्फ टाइटल ही ऐड किया था, कंटेंट नहीं ऐड किया है। तो आपको एडिट पे पहले जाना होगा। नाउ एडिट विथ एलिमेंटर पे आप क्लिक करोगे, एक नई स्क्रीन आपके सामने लोड हो जाएगी जो कि एलिमेंटर की स्क्रीन है। यहाँ इसे हम बंद कर देंगे। नाउ ये एलिमेंटर का इंटरफेस है। लेफ्ट हैंड साइड पे कई सारे आपको एलिमेंट्स दिखाई देंगे। अगर आपको हेडिंग लिखनी है तो हेडिंग एलिमेंट है, इमेज इंसर्ट करवानी है इमेज एलिमेंट है। कोई यूट्यूब का वीडियो वगैरह अगर आपको अपने पोस्ट में दिखाना है तो यहाँ पे वीडियो एलिमेंट भी है। और एलिमेंटर प्रो के ये सारे विजेट्स होते हैं। कॉन्टैक्ट फॉर्म आप क्रिएट कर सकते हो, लॉगिन फॉर्म बना सकते हो, एनिमेटेड हेडलाइंस वगैरह भी आप यूज कर सकते हो। कई सारे यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। अब हम अपने ब्लॉग पोस्ट को राइट कैसे करते हैं, तो पहले आपको सिंपली यहाँ से हेडिंग को उठाना है और इस तरह से आप ड्रॉप कर दोगे। ठीक, जैसे आप हेडिंग को ड्रॉप करोगे ना तो यहाँ पे हेडिंग कुछ इस तरह की दिखाई देगी और लेफ्ट हैंड साइड पे बॉक्स ओपन हो जाता है। आप कोई सी भी हेडिंग यहाँ पे टाइप कर सकते हो। तो हमें चैट जीपीटी से यहाँ पे क्या मिला था, सबसे टॉप पे ये चीज मिली थी, इंट्रोडक्शन अल्लाह इंपॉर्टेंस है ना, यहाँ से इसे हम कॉपी कर लेते हैं। ये हमारी हेडिंग थी, मैंने कॉपी किया। एलिमेंटर पे चलते हैं और इसको हम रिप्लेस कर देंगे, आई कैपिटल कर देते हैं। इसका मतलब यही है ना, इंपॉर्टेंस ऑफ ओरिजिनल चार्जर, तो ये स्पेनिश लैंग्वेज में लिख गया। कलर अगर आपको चेंज करना है तो आप जाओगे स्टाइल पे, ये है टेक्स्ट कलर, तो यहाँ से आप इसे ब्लैक कर सकते हो, कोई सा भी कलर कर सकते हो। सारे कलर ऑप्शंस यहाँ पे देखो दिए होते हैं। राइट हैंड साइड पे देखो आप कलर कैसे चेंज हो रहा है, है ना। तो इसीलिए हम एलिमेंटर यूज करते हैं। एलिमेंटर में ना बहुत सारे ईजी ऑप्शंस आपको मिलते हैं। टाइपोग्राफी में जाकर के आप फॉन्ट साइज छोटा या बड़ा कर सकते हो। देखो जितना बड़ा या छोटा जैसा रखना हो वैसा आप कर सकते हो, इसीलिए एलिमेंटर बेस्ट है। यहाँ पे वेट दिया हुआ है, जो फॉन्ट है ना इसका वेट, थिकनेस, जो मोटाई है, आप उसे कंट्रोल कर सकते हो वेट पे जाकर के। आप 700 करोगे, 800 करो थोड़ा एक्स्ट्रा बोल्ड हो जाएगा, या आप 300 करोगे बिल्कुल लाइट हो जाएगा। So it's completely up to you, जितना बोल्ड आपको रखना उतना आप रख लेना, ठीक है। फॉन्ट साइज छोटा बड़ा अपने हिसाब से आप कर लेना। अब जो हमारी वर्ड फाइल है उसमें मैंने पूरा आर्टिकल रेडी कर रखा है। मैंने आपको रीराइटिंग पहले सिखाई थी ना, उसकी हेल्प से मैंने पूरा आर्टिकल रीराइट कर रखा है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस के अंडर ये वाला पैराग्राफ जाएगा, बट ये पूरा का पूरा इंग्लिश लैंग्वेज में है। इसको हम स्पेनिश में कैसे कन्वर्ट करेंगे, सिंपल सा तरीका है। गूगल ट्रांसलेट पे आपको जाना है और यहाँ से आप इंग्लिश टू स्पेनिश ट्रांसलेट करो और यहाँ पर हम इसको ऐसे पेस्ट कर देंगे। जैसे आप पेस्ट करोगे, देखो ये पूरा का पूरा कॉन्टेंट स्पेनिश लैंग्वेज में आ गया है। आप सिंपली यहाँ इसे पहले कॉपी कर लो, इसके बाद आपको जाना है एलिमेंटर पे। अब यहाँ पर वो वाली लिस्ट गायब हो गई, जो एलिमेंट्स की लिस्ट थी वो नहीं दिख रही है। उसको कैसे देख सकते हैं दोबारा, आपको सिंपली इन डॉट्स पे क्लिक करना होता है, तो फिर से आपको ये पूरी लिस्ट दिखाई देगी। अब चूंकि हमें लॉन्ग पैराग्राफ पेस्ट करना है तो उसके लिए आप यूज करोगे टेक्स्ट एडिटर। इसे आप ड्रॉप कर दो हेडिंग के नीचे, जैसे आपको पिंक या ब्लू लाइन दिखाई देगी छोड़ देना। आप ड्रॉप करोगे, इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। यहां से आप इस डमी टेक्स्ट को रिमूव करो, राइट हैंड साइड पे भी रिमूव हो गया। देन जो टेक्स्ट हमने यहां से कॉपी कर रखा है, सॉरी इसको मैं ओपन नहीं करूंगा, ट्रांसलेट से हमने कॉपी किया, ये वाला स्पेनिश लैंग्वेज में था, आप सिंपली उसे यहां पर पेस्ट कर दोगे, दैट्स इट, है ना।
तो पूरा का पूरा पैराग्राफ स्पेनिश लैंग्वेज में पेस्ट हो चुका है। अब अगर आप इसकी फॉर्मेटिंग वगैरह करना चाहो, कोई टेक्स्ट अगर आपको बोल्ड वगैरह करना है तो बड़ा सिंपल सा तरीका है। लेट्स से मुझे यहाँ पे एक पैराग्राफ ऐड करना है तो पहले कर्सर रखूंगा मैं, फिर एंटर पुश कर दूंगा, देखो अपने आप पैराग्राफ यहाँ पे ऐड हो गया। देन आफ्टर कहीं और भी अगर आपको पैराग्राफ ऐड करना है, आप सिंपली कर्सर रखो और एंटर पुश कर दो, फिर से देखो एक पैराग्राफ आ गया। तो आप इस तरह से अपने कंटेंट को प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज करते चलोगे। पूरा का पूरा पैराग्राफ रहेगा ना, मतलब बहुत लेंदी अगर पैराग्राफ होता है तो वो एसईओ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छा नहीं माना जाता है, प्लस यूजर के रीडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी उसे सही नहीं मानते हैं। तो आप बड़े पैराग्राफ को छोटे छोटे पैराग्राफ में डिवाइड कर दिया करो। इसका कलर अगर आपको चेंज करना है तो स्टाइल पे जाओ, यहाँ पे टेक्स्ट कलर है, आप इसे ब्लैक कर सकते हो इस तरह से, ठीक। फिर से अगला पैराग्राफ हमारे सामने क्या है, further consequences of using wrong charger, है ना। तो मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ और हम चलते हैं एंड इंग्लिश से अब ट्रांसलेट करेंगे स्पेनिश में। तो ये होता है इसका स्पेनिश में ट्रांसलेशन, कॉपी किया मैंने। अब दूसरी हेडिंग मुझे लिखनी है, तो एक काम हम कर सकते हैं, या तो हेडिंग विजेट को दोबारा यहाँ से ड्रॉप करें या इस वाले को ही आप डुप्लीकेट कर लो और डुप्लीकेट करने के बाद ऐसे उठा के नीचे लेके आओ एंड देन एडिट पे क्लिक करो और इस वाले बॉक्स में इस टेक्स्ट को आप रिप्लेस कर दो, है ना। तो आपको बार-बार हेडिंग में स्टाइलिंग वाला पार्ट चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देन अगेन दूसरा पैराग्राफ क्या है हमारे सामने, ये रहा। तो इसे मैंने यहां से कॉपी कर लिया and then we can go back to translate. यहां पर फिर से आप पेस्ट करोगे और ये आ गया स्पेनिश वर्जन, कॉपी कर लिया एंड देन अगेन इसे आप डुप्लीकेट करो एंड हेडिंग को उठा के बीच में डाल देते हैं एंड लास्ट वाला जो टेक्स्ट एडिटर है इसमें हम टेक्स्ट को रिप्लेस कर देते हैं। तो इसी तरह से एक एक करके ना आप यहाँ पर हेडिंग और टेक्स्ट वगैरह लिखते चले जाओगे। अब सभी करने बैठूंगा मैं तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो फिलहाल इतना ही करते हैं। इसके बाद अपडेट कर देना है आपको। तो जो भी आपने काम यहाँ पे किया है वो सेव हो गया। अब सेव करने के बाद आप अपने फ्रंट एंड को रिफ्रेश करके देखो, तो यहाँ पे देखो ये आ गया हमारा आर्टिकल। इसका टाइटल क्लिक करने पर इसका इंडिविजुअल पेज ओपन हो जाता है और ये पूरा कंटेंट है जो हमने लिखा है। कमेंट वाला सेक्शन अपने आप यहाँ पे ऐड हो जाएगा, तो यूजर कमेंट भी लीव कर सकता है। अब अगर आप इस आर्टिकल पे गौर करोगे ना तो यहाँ पे सिर्फ टेक्स्ट ही टेक्स्ट है, इमेजेस नहीं है, मजा नहीं आ रहा। खाली टेक्स्ट अगर आप लिखते हो ना तो लोग पसंद नहीं करेंगे, इवन गूगल भी नहीं पसंद करता है। आपको अपने ब्लॉग में इमेजेस को भी यूज करना है। अब इमेजेस आप कहां से लाओगे, कॉपीराइट फ्री इमेजेस आपको कहां से मिलेंगी, तो उसका मैं एक सेपरेट वीडियो पहले ही बना चुका हूं। इस वीडियो को जाके आप जरूर देखिएगा। इसमें डिटेल में मैंने सिखाया कि आप कैसे ग्राफिक डिजाइन कर सकते हो कैनवा की हेल्प से। अगर आपको फोटोशॉप नहीं आता है, एडोबी इलस्ट्रेटर नहीं आता है, तो भी आप कॉपीराइट फ्री इमेजेस को डिजाइन कर सकते हो। तो आप फटाफट इस वीडियो को जाकर जरूर देखना, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो अभी एक काम करते हैं, मैं आपको सिखा देता हूं कि गूगल से अगर कोई इमेज मैंने डाउनलोड कर ली है तो उसे कैसे अपलोड करूंगा। बट आप ऐसा मत करना, आप अपनी खुद की इमेजेस डिजाइन करना इस वीडियो को देखने के बाद। तो मैं तो सिंपल जाऊंगा गूगल के ऊपर और गूगल इमेजेस से ना कोई एक इमेज निकाल लेते हैं। सो लेट्स से यहाँ पर हम सर्च करते हैं आईफोन चार्जर।
ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पे नहीं ये वाला इमेज आ रही है। अब देखो इस इमेज को हम डायरेक्टली यूज तो नहीं कर सकते ना, मैं सिर्फ आपको दिखाने के पर्पज से इसे यूज करूंगा। लेकिन यहाँ पे देखो लिखा हुआ है इमेजेस में भी सब्जेक्ट टू कॉपीराइट, तो आप ओरिजिनली अपने ब्लॉग में इसको यूज नहीं करोगे, बट यहाँ पे मैं तो यूज करूंगा। सो हम इसे सेव कर लेते हैं, इसका नाम डाल देते हैं आईफोन चार्जर। नाउ अब इस इमेज को हमें अपलोड कैसे करना है। अपलोड करने के लिए पहले आप इस ग्रिड आइकन पे क्लिक करोगे। अब मान लो आपको इस पैराग्राफ में कहीं पे इमेज को डालना है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इस इमेज एलिमेंट को यहां से उठाएंगे और यहां पे ऐसे पुट कर सकते हैं। ठीक, आपने इसको यहां पुट कर दिया। इमेज का जो प्लेस होल्डर ऑप्शन है यहाँ पे आ गया। चूज इमेज पे आप जाओगे, अपलोड फाइल्स पे क्लिक करना, सेलेक्ट फाइल्स पे जाना, जहां भी आपने उस इमेज को सेव कर रखा है आप सिंपली अपलोड करोगे एंड देन आपको सेलेक्ट पे क्लिक कर देना, तो इमेज यहाँ पे इस तरह से आ जाती है। आप इमेज का साइज भी कंट्रोल कर सकते हो, आप चाहो तो 300 बाय 300 पिक्सल की इमेज दिखा सकते हो, आप चाहो तो लार्ज दिखा सकते हो, आप चाहो तो फुल दिखा सकते हो, या आप चाहो तो कस्टम साइज भी यहाँ पे असाइन कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे 300 बाय 300 पिक्सल ही रखूंगा, ये ज्यादा बेटर है, बहुत बड़ी इमेज से भी कोई फायदा नहीं होने वाला है। ठीक है, तो ये मैंने इमेज लगा दी है, अपडेट कर देंगे एंड देन अपने इस पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। ये देखो इमेज आ गई है ना। तो ये तो एक इमेज हो गई जो हमने पोस्ट के अंदर ली है। एक होती है featured image. Featured image basically किसी पोस्ट का एक थंबनेल होता है जो रिप्रेजेंट करता है कि वो पोस्ट किस बारे में लिखा गया है। जैसे यूट्यूब पे यूट्यूब का थंबनेल होता है ना, जो रिप्रेजेंट करता है कि वीडियो किस बारे में है। तो हर एक ब्लॉग पोस्ट का भी एक थंबनेल होता है जिसे हम फीचर्ड इमेज कहते हैं, वो सबसे टॉप पे आ जाती है। तो फीचर्ड इमेज भी आपको सेट करनी होती है। फिलहाल एक काम करते हैं, कोई भी इमेज मैं अपलोड कर दूंगा, बट आप फीचर्ड इमेज पहले खुद की डिजाइन कर लेना, उसके बाद ही आप उसे यूज करना। तो मैं यहाँ पे चलो इस इमेज को एज अ फीचर्ड इमेज आपको लगा के दिखाता हूँ। अब फीचर्ड इमेज कैसे सेट की जाती है, पहले आपको वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाना होता है, तो आप इन लाइंस पे क्लिक करोगे, आएगा एग्जिट का ऑप्शन और यहाँ पे डिसाइड लेटर पे क्लिक कर देना। वर्डप्रेस का डैशबोर्ड आपके सामने आ गया। अब राइट हैंड साइड पे देखो, यहाँ पे एक आता है कैटेगरी का ऑप्शन। तो पहले तो आपको इस पोस्ट को किस कैटेगरी में असाइन करना है उस कैटेगरी को आप चूज करोगे। तो हम यहाँ पे चार्जर्स को सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हमने दो कैटेगरी पहले बनाई थी। देन आफ्टर स्क्रॉल डाउन आप करो और ये ऑप्शन है फीचर्ड इमेज का, क्लिक करना है, अपलोड फाइल्स में जाना है और जहां पर भी हमने फीचर्ड इमेज, अ, सेव कर रखी है क्रिएट करके उसे आप अपलोड करोगे और सेट फीचर्ड इमेज पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे ये इमेज आ गई है एंड देन आफ्टर अपडेट कर दीजिए। फिर से इस पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। तो अभी फिलहाल यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं दिखाया, बट जब मैं अपने होम पेज पे जाऊंगा तो मुझे फीचर्ड इमेज दिखाई देगी। ये देखो फीचर्ड इमेज भी आ गई। क्लिक करने पे इंडिविजुअल पेज ओपन हो जाता है। तो एक एक करके आप जितनी भी पोस्ट लिखते जाओगे ना, अपने आप आपके होम पेज पे दिखती जाएगी। कोई नया पोस्ट लिखोगे वो अपने आप इसके ऊपर यहाँ पे दिखेगा, कोई अगला पोस्ट लिखोगे फिर और ऊपर आ जाएगा। तो पोस्ट अपने आप डायनेमिकली होम पेज पे फैच होती रहती है। ठीक, अब एक दो चीजें और इंपॉर्टेंट हैं जो आपको ब्लॉगिंग में जानना जरूरी है। अगर मैं इस पोस्ट को ओपन करूं तो सबसे टॉप पे देखो ये यूआरएल है।
ये बेसिकली इस पर्टिकुलर पोस्ट का यूनिक परमा लिंक कहलाता है। परमा लिंक से हम कहते हैं, यूआरएल भी कह सकते हैं। यहाँ पे जो इसका फॉर्मेट है ना, ये फॉर्मेट एसईओ फ्रेंडली नहीं है। देखो ये तो हमारा मेन डोमेन है how to search dot in, इसे तो हटा ही नहीं सकते हैं। प्लस यहाँ पर कार्डागोर डे आईफोन ओरिजिनल, ये हमारा मेन कीवर्ड है, इसे भी हटाना ठीक नहीं है। स्लग में रहेगा तो जल्दी रैंक करेगा। बट इसके बीच में index dot P H P date वगैरह पड़ी है ना, ये होना सही नहीं है, तो इसको हम हटा सकते हैं। हमारा यूआरएल कुछ इस तरह का होना चाहिए, बस सिर्फ इतना होना चाहिए, how to search dot in forward slash और हमारे पोस्ट के हिसाब से जो स्लग क्रिएट हुआ है वो होना चाहिए। तो हम कैसे सेट करेंगे परमा लिंक को, यानी कि यूआरएल कैसे चेंज करते हैं, इसे एसईओ फ्रेंडली कैसे बनाएंगे। आपको जाना है सेटिंग्स में और यहां पर आपको मिलेगा परमा लिंक्स का ऑप्शन। तो यहां पर देखो कई सारे परमा लिंक स्ट्रक्चर्स हैं, ये प्लेन है, कुछ इस तरह का होता है। डे एंड नेम में डेट और नेम ऐड हो जाता है, मंथ एंड नेम में मंथ भी ऐड होगा और नेम भी आ जाएगा। तो यहां पर आपको ये वाला फॉर्मेट चूज करना है, how to search dot in जो कि हमारा मेन डोमेन है और सिर्फ पोस्ट का नाम होना चाहिए, है ना, सैंपल पोस्ट जैसे है। तो हम सिंपली पोस्ट नेम चूज करेंगे और सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। अभी हम अपने मेन डोमेन यानी होम पेज पे चलते हैं, एक बार इसको हार्ड रिफ्रेश कर लेते हैं। Now let's click on the title again. So आप देखो सबसे टॉप पे जो स्ट्रक्चर है इसके लिंक का, इसका पर्मा लिंक का, वो कंप्लीटली चेंज हो चुका है ना। तो ये एसईओ फ्रेंडली पर्मा लिंक का स्ट्रक्चर होता है, आपको हमेशा पोस्ट नेम वाला पर्मा लिंक स्ट्रक्चर ही चूज करना है। दूसरी चीज, जब आप वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हो, भाई वर्डप्रेस India का तो नहीं है ना, India के बाहर का है, यूरोप का हो सकता है, यूएस का हो सकता है। वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन के टाइम पे टाइम जोन वहीं का सेट हो जाता है, हमें India का टाइम जोन सेट करना है। तो आपको सेटिंग्स में जनरल पे जाना है और यहाँ पर आप देखो टाइम जोन क्या सिलेक्टेड है, लंदन सेलेक्टेड है, अभी यूरोप का है, है ना। इसको हम क्लिक करेंगे, I think London United Kingdom में है। तो यहाँ पर आप, अ, कोलकाता या दिल्ली वगैरह अगर आपको मिल जाता है तो आप सिंपली उसे चूज करोगे। तो हम एक बार देख लेते हैं कोलकाता कहाँ पर है, ये रहा कोलकाता, ठीक है। तो इंडियन टाइम जोन आ जाएगा। आप डेट फॉर्मेट यहाँ पे चूज कर सकते हो, टाइम फॉर्मेट यहाँ से चेंज कर सकते हो, देन सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। तो अभी राइट नाउ जो हमारा ब्लॉग है वो बेसिकली इंडियन टाइम जोन के हिसाब से प्रॉपरली सेटअप हो चुका है। बाकी इस जगह पे कुछ भी चेंजेस मत करना। कई लोग क्या करते हैं ना, वर्डप्रेस एड्रेस यूआरएल में यहाँ पे एचटीटीपी है तो एस ऐड कर देते हैं, यहाँ भी एस ऐड कर देते हैं। ऐसा करने से आपकी साइट ओपन नहीं होगी। तो यहाँ पे जैसा जो कुछ है ना उसको एज इट इज छोड़ देना, कुछ भी मत करना, बस टाइम जोन वगैरह आप चेंज कर सकते हो। तो ब्लॉग भी हमारा सेटअप हो गया, हमने ब्लॉग आर्टिकल पब्लिश भी कर दिया है। अब हमारे प्लान के हिसाब से लास्ट स्टेप है कि हमें एडसेंस अप्रूवल के लिए अपने ब्लॉग को रेडी करना है। तो पहली चीज, कुछ लीगल पेजेस हमें क्रिएट करने होंगे, लोगो अपलोड करना होगा और मेन्यूज बनाने होंगे। अब ये लीगल पेजेस बेसिकली क्या चीज होती है, देखो गूगल एडसेंस का अप्रूवल लोगों को जल्दी नहीं मिलता है, बड़ा कॉमन सा रीजन है, लोग ध्यान नहीं देते। गूगल एडसेंस का अप्रूवल उन्हीं ब्लॉग्स पे मिलेगा जो ब्लॉग रियल और ओरिजिनल एडसेंस टीम को दिखाई देते हैं। आपने कोई एक ब्लॉग बनाया है, दो चार आर्टिकल बस आपने लिखे हैं और आपने अगर एडसेंस के लिए अप्लाई कर दिया है, एडसेंस की टीम आपका ब्लॉग चेक करेगी, उन्हें अगर सही नहीं लगा, भाई नया नया ब्लॉग है, उन्हें लग रहा है बिल्कुल नया चार दिन पहले ब्लॉग बनाए, वो कैसे अप्रूवल दे देंगे।
आप उससे कमाई करने वाले हो तो पहले blog पे थोड़ा काम करो, ठीक है। तो एटलीस्ट 25 से 30 ब्लॉग पोस्ट पहले लिख लेना अपने ब्लॉग पे, एकदम ओरिजिनल डुप्लीकेट कंटेंट नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज, आप अपने ब्लॉग पे लीगल पेजेस रेडी रखो। लीगल पेजेस क्या होते हैं? जैसे आपका अबाउट अस पेज हो गया, उस पेज के ऊपर आपके बारे में सारा कंटेंट होना चाहिए। आप कौन हो, क्या करते हो, क्या आपका रीजन है ब्लॉग शुरू करने का, कब आपने शुरू किया, आपका एक्सपर्टीज क्या है, अगर आपके टीम मेंबर्स है तो उनकी जानकारी रखो। मतलब जितना भी आप अपने बारे में जानकारी दे सकते हो वहां पे दे देना। दूसरा इंपॉर्टेंट पेज होता है जो लीगल पेज रहेगा, वो है कॉन्टैक्ट पेज। कॉन्टैक्ट पेज पे आपकी कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, जैसे कि कॉन्टैक्ट नंबर होना चाहिए, ईमेल एड्रेस होना चाहिए, आपका फिजिकल एड्रेस होना चाहिए। ऑफिस है तो ऑफिस का एड्रेस रखो, घर है तो घर का एड्रेस छोड़ दो, एक कॉन्टैक्ट फॉर्म भी लगा दो। तीसरा है प्राइवेसी पॉलिसी, चौथा है terms and conditions, fifth one is disclaimer and last one is affiliate disclosure. अब एफिलिएट डिस्क्लोजर पेज क्यों आपके ब्लॉग पे होना चाहिए? देखो, अभी तो राइट now आपने एक ऐसा निश चूज किया है जिसमें एक प्रोडक्ट है, आईफोन चार्जर एक प्रोडक्ट है, है ना। जब आपका ब्लॉग चल पड़ेगा तो गूगल एडसेंस से तो आपको कमाई होने वाली है, प्लस हो सकता है फ्यूचर में आप अमेजन के एफिलिएट लिंक्स भी अपने ब्लॉग में यूज करो उस पर्टिकुलर चार्जर से रिलेटेड, तो आपको एफिलिएट सेल्स भी आएगी। अब एफिलिएट डिस्क्लोजर वाले पेज में आप ये चीज़ क्लियर करते हो कस्टमर को या जो रीडर है कि भाई अगर आप हमारा लिंक यूज़ कर रहे हो ना तो हमें कुछ कमीशन मिलेगा, और ये मैंडेटरी हो चुका है, इसलिए आपको एफिलिएट डिस्क्लोजर वाला पेज भी क्रिएट करना होता है। तो हम फटाफट पहले पेज क्रिएट करना सीखते हैं। बाय द वे, अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग सीखना चाहते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ये एफिलिएट मार्केटिंग से आप कैसे हज़ारों लाखों रुपए ईजिली कमा सकते हैं घर से बैठ करके अपने फ्री टाइम में, तो ये मैंने एक पूरा डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है, लोगों ने बहुत पसंद किया है और कई सारे लोगों ने अपनी इनकम भी शुरू कर दी है। तो आप भी चाहो तो एफिलिएट मार्केटिंग सीख सकते हो, इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब चलिए फटाफट लीगल पेजेस क्रिएट करना सीखते हैं। इसके लिए आपको वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाना है। ये है पेजेस, आप ऑल पेजेस पे क्लिक करोगे, प्राइवेसी पॉलिसी नाम का पेज पहले से ही क्रिएट हो जाता है। ऐड न्यू पेज पे क्लिक करते हैं, एक एक करके सारे पेजेस बनाएंगे। पहले हम बनाएंगे होम पेज, HOME, ठीक है। देन आप सिंपली पब्लिश कर दो। होम पेज के लिए फिलहाल कोई भी कंटेंट हमें रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि होम पेज पे हमारे ब्लॉग पोस्ट पहले से ही दिखाई दे रहे हैं। होम पेज यानी कि वो पेज जो आपके डोमेन को ओपन करने पे सबसे पहले दिखाई देता है। हमारा मेन डोमेन कोई भी ओपन करेगा पोस्ट दिखाई देगी। तो होम पेज का फिलहाल कोई खास एग्जिस्टेंस नहीं है, आप चाहो तो इसे ना भी रखो तो भी चलेगा, बट हम रखते हैं, स्टैंडर्ड है। देन नया पेज क्रिएट करना है, ऐड न्यू पेज पे क्लिक करोगे और यहां पर आप अबाउट अस बेसिकली नाम दे दोगे। इस वाले बॉक्स में आप चाहो तो अपने बारे में सारी डिटेल कुछ इस तरह से लिख सकते हो, एंटर एंटर पुश करते जाना, लिखते चले जाना, या आप चाहो तो एलिमेंटर को लोड कर लेना और एलिमेंटर की हेल्प से अपने बारे में आप लिख सकते हो, अपना फोटो वोटो भी अपलोड कर देना। फिलहाल ये सारी चीज़ें ना मैंने डिटेल में समझाई है इस वाले वीडियो में, जिन लोग को एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल पाता है तो 10 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने एक्सप्लेन किए हैं इस वीडियो में कि आपको एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलेगा। और बहुत सारे लोगों ने इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट भी किया है इसी वीडियो में कि हाँ उन्हें एडसेंस का अप्रूवल मिल गया है। तो आप इस वीडियो के बाद ये वाला वीडियो भी जाकर ज़रूर देख लेना अगर आप डिटेल में सीखना चाहते हो कि एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलेगा। तो एक एक करके हम फटाफट इस पेज को क्रिएट करेंगे, इसको पब्लिश कर देते हैं। ये हमारा ब्लैंक पेज है, हालांकि आप यहाँ पे अपना कॉन्टेंट रख देना। इसी तरह से एक नया पेज और क्रिएट करना जो कि होगा कॉन्टैक्ट अस, ठीक है, इसे ही पब्लिश कर देते हैं। अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल वगैरह यहाँ पे पुट कर देना ज़रूरी है ये। देन हम क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पर डिस्क्लेमर, ओके, पब्लिश कर देते हैं। इसके बाद नया पेज क्रिएट करेंगे, क्या नाम होगा उसका, affiliate disclosure, affiliate D I S C L O S U R E disclosure. तो यहाँ पे एफिलिएट डिस्क्लोजर कंटेंट लिखना है। अब सबसे बड़ा टेंशन कि यार कंटेंट लिखेंगे क्या, ये तो सर बता ही नहीं रहे हो आपकी कंटेंट लिखना क्या है। तो हमारे पास सबसे बढ़िया टूल क्या है, चैट जीपीटी। आप एफिलिएट डिस्क्लोजर, डिस्क्लेमर, ये सारी चीज़ें चैट जीपीटी से लिखवा सकते हो। और कैसे लिखवाना है, क्या प्रॉम्प्ट देना है, वो मैंने गूगल एडसेंस के अप्रूवल वाले वीडियो में डिटेल में समझाया है, तो उसको जाकर ज़रूर देख लेना। तो फिलहाल कॉन्टेंट आप चैट जीपीटी से लिखवा पाओगे। हमने इस पेज को भी पब्लिश कर दिया। इसी तरह से आप मल्टीपल पेजेस को क्रिएट करते चले जाओगे। अगर हम ऑल पेजेस में जाएं तो हमारे पास कितने पेज हैं, एक अबाउट अस है, एक एफिलिएट डिस्क्लोजर है, कॉन्टैक्ट है, डिस्क्लेमर है, होम है और प्राइवेसी पॉलिसी है। अच्छा, प्राइवेसी पॉलिसी पेज के आगे ड्राफ्ट लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब है? देखो ये जो पेजेस है ना, इसको हमने पब्लिश कर दिया है। आपको याद होगा राइट हैंड साइड में मैंने पब्लिश का बटन दबाया था, मतलब ये सारे पेज लाइव है मेरी वेबसाइट में, मेरे ब्लॉग पे। अगर किसी को इसका यूआरएल मिल जाए ना तो पेज को ओपन करके देख सकता है। बट ये वाला पेज अभी ड्राफ्ट कंडीशन में है, हमारे वर्डप्रेस में से सेव है, पब्लिश्ड नहीं है। इसको अगर आप पब्लिश करना चाहते हो तो आपको सिंपली क्विक एडिट पे क्लिक करना है और यहां पे देखो स्टेटस दिखा रहा है ड्राफ्ट, आप जाओ पब्लिश सेलेक्ट करो और अपडेट कर दोगे तो ये वाला पेज हमारा पब्लिश हो चुका है। अब टोटल छह पेजेस हैं। अब हमें इनके मेन्यू क्रिएट करने हैं। पेजेस क्रिएट करने के बाद अगर मैं इस पेज को रिफ्रेश करूं, देखो यहाँ पे मेन्यूज आ गए, लेकिन सारे रैंडम मेन्यूज हैं। रैंडम का मतलब अपने आप अपने हिसाब से मेन्यू एडजस्ट हो गए हैं। अबाउट अस पहले आ गया, फिर एफिलिएट डिस्क्लोजर है, होम लास्ट में चला गया। हम चाहते हैं होम पहले आए, फिर अबाउट अस आए, फिर एंड सो ऑन, है ना। मतलब मेन्यू हमारे हिसाब से ही अरेंज होने चाहिए। वो कैसे करेंगे? मेन्यू क्रिएट करने के लिए पहले आपको अपीयरेंस में जाना है और आप मेन्यू वाले ऑप्शन पे जाओगे। यहाँ पे मेन्यू नेम वाले बॉक्स में एक नाम दे दो, जैसे कि मेन मेन्यू। आप कुछ भी नाम दे सकते हो, this is just for your reference. Then यहाँ पे आपको डिस्प्ले लोकेशन जरूर चूज करना है, तो आपको चूज करना है प्राइमरी मेन्यू, ताकि यहाँ पे सारे मेन्यूज आपके दिखाई देंगे। नाउ क्रिएट मेन्यू पे क्लिक कर देना, तो हमारा मेन मेन्यू नाम का एक ग्रुप बन जाएगा। और देखो लेफ्ट हैंड साइड में पेजेस वाला सेक्शन इनेबल हो गया। अब यहाँ पे एक काम करो, व्यू ऑल पे जाओ, ठीक। व्यू ऑल पे जाने के बाद ये वो सारे पेजेस हैं जो हमने क्रिएट कर रखे हैं, सबको एक एक करके आप सेलेक्ट कर लोगे। ये मैंने सारे पेजेस को सेलेक्ट कर लिया and then add to menu पे क्लिक कर दिया। अब एक चीज़ अगर आप गौर करोगे ना, होम वाला मेन्यू दो बार ऐड हो गया, ये भी होम है, ये भी होम है। होता क्या है, जब आप फर्स्ट टाइम वर्डप्रेस क्रिएट करते हो या इंस्टॉल करते हो तो एक होम नाम का मेन्यू पहले से बन जाता है। हम कैसे पहचानेंगे हमारा वाला होम कौन सा है और वर्डप्रेस वाला होम कौन सा है, क्योंकि हमें वर्डप्रेस वाले होम को हटाना है। अगर आप गौर करोगे, इस वाले होम के आगे क्या लिखा है, पेज लिखा है, मतलब ये एक पेज है। डिस्क्लेमर के आगे भी पेज लिखा है तो ये भी एक पेज है। कॉन्टैक्ट अस के आगे पेज लिखा है, ये भी एक पेज है। पेज किसके आगे नहीं लिखा है, इस वाले होम के आगे लिखा है कस्टम लिंक, ये कोई पेज नहीं है। तो आप एरो पे क्लिक करो और रिमूव कर दो, तो ये हमारा वाला होम नहीं था। अब हमें होम वाले मेन्यू को टॉप पे लाना, सबसे पहले लाना है, तो कुछ मत करो, उठा करके ऐसे आप शिफ्ट कर दो, फर्स्ट पोजीशन पे आ गया। इसके बाद अगर आपको अबाउट अस दिखाना है तो अबाउट अस को उठाइए और ऐसे लगा दीजिए, ठीक है। देन अगर आप कोई और दूसरा पेज दिखाना चाहते हो, डिस्क्लेमर है, तो यहाँ पे दिखा दो ऐसे, थर्ड नंबर पे आ गया। कॉन्टैक्ट अस लास्ट में आ गया, privacy policy, affiliate disclosure. Then आप सेव कर दीजिए इस मेन्यू को और ये मेन्यू सेव हो गया है। एक बार इस पेज को रिफ्रेश करते हैं, ये देखो होम सबसे पहले आ गया, फिर अबाउट अस है, देन डिस्क्लेमर है एंड सो ऑन। तो आप इस तरह से मेन्यूज क्रिएट कर सकते हो। अब बात आती है कि भाई हम यहाँ पे लोगो कैसे अपलोड करेंगे। एडसेंस पे अप्लाई करने से पहले लोगो भी अपलोड करना बहुत ज़रूरी है। अब लोगो डिज़ाइन कैसे करोगे, जो ग्राफिक डिज़ाइनिंग वाला वीडियो मैंने क्रिएट किया है ना, उसमें मैंने डिटेल में समझाया है कि आप लोगो कैसे डिज़ाइन कर सकते हो अपना खुद का कॉपीराइट फ्री लोगो और बिना फोटोशॉप स्किल के। तो उस वीडियो को भी देखना, लिंक में डिस्क्रिप्शन दिया है। मेरे पास ऑलरेडी लोगो अवेलेबल है, मैं आपको अपलोड करना बता देता हूँ कहाँ से अपलोड करते हैं। आपको जाना है सिंपली वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में, अपीयरेंस में आपको मिलेगा कस्टमाइज का option, let's click on it. Okay, now यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं। अब लोगो कहाँ पे अपलोड होता है, लोगो हेडर में अपलोड होता है। तो आपको लोगो की सेटिंग कहाँ मिलेगी, हेडर बिल्डर में मिलेगा। इस पे आप जाओगे, ये रहा site title and logo, click करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट लोगो का ऑप्शन है। फिर से आपको अपलोड फाइल्स में जाना है और जहां पर भी आपने लोगो डाउनलोड कर रखा है, मुझे भी देखना पड़ेगा लोगो है कहां पे असल में। सो, ये रहा वो लोगो, हम सिंपली इसे ओपन कर लेंगे एंड देन सेलेक्ट करेंगे। स्किप क्रॉपिंग हमें करना है एंड एट लास्ट आप देखो यहाँ पे लोगो भी आ गया। इस साइट टाइटल वाले बॉक्स में अगर कुछ भी ऐसा लिखा होता है ना, हाउ टू सर्च वगैरह, तो वो यहाँ पे दिखाई देता है। जैसे पहले लिखा हुआ था how to search dot in, ऐसा लिखा था यहाँ पर, है ना। आप इस टेक्स्ट को चाहो तो ऐसे हटा भी सकते हो। एट लास्ट आपको पब्लिश कर देना है तो लोगो आपके फ्रंट एंड पे कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो इस तरह से आप लोगो भी अपलोड कर सकते हो, आप मेन्यूज क्रिएट कर सकते हो, पोस्ट वगैरह राइट कर सकते हो। अभी ब्लॉग में इतना ही नहीं है, आपको इस ब्लॉग का एसईओ करना भी आना चाहिए, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, जिसकी हेल्प से आप अपने ब्लॉग को रैंक करवा सकते हो, गूगल फ्रेंडली बनाओगे। उसका भी पूरा डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिलेगा। ये वाला वीडियो है, इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलने वाला है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। कोई भी ऐसी चीज है जो मैंने मिस कर दी है, do let me know in the comment section. 24 घंटे में आपके कमेंट का मैं रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।